Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE प्रीलिम्स के लिए आज हम एक और नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे इंडियन Modern History, यानी आज से हम Modern History की हमारी सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें आज हम पहला टॉपिक लेंगे decline of Mughal empire. 18th century India में देखेंगे क्या-क्या घटनाएं घटी, राइट, जिसमें आज हम Decline of Mughal Empire समझने जा रहे हैं। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch each and every previous video. Ancient की हमारी सीरीज कंप्लीट हो चुकी है, मेडिवल की हमारी सीरीज कंप्लीट हो चुकी है, कल्चर के हम काफ़ी सारे सेशंस कवर कर चुके हैं। मेक श्योर आप इन सभी सेशंस को देखें, इनमें पूछे गए सवालों का जवाब कमेंट में दें और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें जैसा भी आप इन सेशंस के बारे में फील करते हैं। और अगर आ, और अगर आपको ये सेशंस मदद कर रहे हो, सो मेक श्योर कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इन वीडियोस को जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप एक्टिव हो। ऑलराइट, तो Unacademy लेकर आया है आपके लिए plus and iconic subscription plans, GS plus optional, right, जिसमें डेली लाइव क्लासेस अवेलेबल हैं, बहुत हाईली स्ट्रक्चर्ड कोर्स रहते हैं, लाइव टेस्ट और क्विजेज चल रहे हैं, उसमें अनलिमिटेड एक्सेस टू कंटेंट आपके लिए है, राइट। प्लस से ऑलवेज बेटर रहता है आइकॉनिक प्लान, क्योंकि आइकॉनिक प्लान में प्लस वाले फीचर्स तो हैं ही, लेकिन in addition to that personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material और स्टडी स्टडी प्लानर जो है वो एडिशनल आपके पास फीचर्स अवेलेबल हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको 10% का डिस्काउंट मिले और आप दिखाएं अपना सपोर्ट मुझे, तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप अगर कभी भी Subscribe करें, और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि खुद पर इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए, एक महीना छः महीने का पहले Subscription लेकर देखिए। अगर आप Subscription लेने जा रहे हैं तो कोड यूज़ कीजिएगा Chauhan underscore sir underscore history, ताकि आपको मिले डिस्काउंट और मुझे मिले आप लोगों का सपोर्ट। ऑलराइट, क्योंकि अगर आप आइकॉनिक प्लान्स को Subscribe करते हैं तो इंडिया के टॉप educators के साथ इंटरेक्ट करने का मौका आपको मिलेगा और वो आपके स्टडी को प्लान करेंगे, राइट, आपको एक प्रॉपर गाइडेंस जो है वो प्रोवाइड करेंगे। उसके अलावा अभी 26 मई तक एक ज़बरदस्त ऑफर जो है वो Unacademy आपके लिए लेकर आया है। 25% प्लस 10% डिस्काउंट है जीएस प्लस ऑप्शनल प्लान्स पर। अगर आप जीएस प्लस ऑप्शनल प्लान लेते हैं तो 35% आपको डिस्काउंट मिलता है अगर आप मेरा कोड इस्तेमाल करेंगे Chauhan underscore sir underscore history. और अगर आप आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल ले रहे हैं तो भी आपको 35% डिस्काउंट तो मिल ही रहा है, लेकिन रेट्स देख रहे हैं आप बहुत ही ज़्यादा मतलब बेहतरीन रेट्स हैं जो जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। सो मेक श्योर कि आप Subscribe करें, दिस इज़ द टाइम. अगर आप थॉरली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो ये समय है, आज से जो है वो आप थॉरली प्रिपेयर करना शुरू करें, राइट। अगर आप 2022 को टारगेट कर रहे हैं या फॉर दैट मैटर अगर आप 2021 के पेपर को भी टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, प्री और मेंस को, तो this is the right time to start a thorough preparation. और थॉरो प्रिपरेशन के लिए आपको Subscription प्लान लेना ही पड़ेगा, तभी आप जो है वो थॉरली प्रिपेयर कर सकेंगे, राइट।
और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं एक साथ इतनी बड़ी पेमेंट करने के लिए तैयार नहीं हूँ, तो लोन फॉर UPSC जो है एक बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy द्वारा, जिसमें कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा आपसे, दो घंटे के अंदर अप्रूवल आपको मिल जाएगा, कोई हिडन चार्ज नहीं, बहुत ही मिनिमल सा पेपर वर्क और बहुत फ्लेक्सिबल टेन्योर्स हैं। ये लिंक अवेलेबल है, इस लिंक पर जाइए, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा और आप एक्सेस कर सकेंगे लोन के पूरे प्रोसीजर को। उसके अलावा weekly one on one personal mentoring एक बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy द्वारा, राइट। UPSC CSE इंटरव्यू के लिए जो है वो प्रिपरेशन आपको देते हैं। अगर आप इस लिंक पर जाएंगे तो आपको फर्दर पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके अलावा टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, rise, world affairs, Unacademy pathfinder. मेरा कोड यूज कीजिएगा Chauhan underscore sir underscore history unlock करने के लिए। उसके अलावा एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के बैचेस, एनसीईआरटी बैचेस जो है वो शुरू हो चुके हैं, राइट। तभी मैं कहता हूँ कि यही सही समय एनरोल करने का, थॉरली प्रिपेयर करने का, राइट, क्योंकि ये सब बैचेस जो है वो शुरू हो चुके हैं ऑलरेडी। उसके अलावा Unacademy Combat स्कॉलरशिप टेस्ट है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हैं, राइट। सो टॉप थ्री रैंकर्स को एक साल की Subscription फ्री है। उसके अलावा फोर से टेन रैंकर को सेवेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट है, इलेवन से टेन को इलेवन से फिफ्टी परसेंट वालों को, इलेवन से फिफ्टी रैंक तक जो स्टूडेंट रहेंगे उनको फिफ्टी परसेंट का स्कॉलरशिप जो है वो अवेलेबल है, और उसके बाद ट्वेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप है। सो मेक श्योर कि आप एनरोल करें, कोड यूज़ कीजिएगा मेरा Chauhan underscore sir underscore history, right. Hindi और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है ये स्कॉलरशिप टेस्ट, ठीक है। सो शुरू करते हैं India in the eighteenth century. आज हमें टॉपिक शुरू करना है जिसमें India in the eighteen century में सबसे पहले हम डिक्लाइन ऑफ मुगल पढ़ेंगे, है ना। एटीन सेंचुरी में क्या क्या हुआ, सबसे पहला सबसे पहला हम इवेंट पढ़ेंगे डिक्लाइन ऑफ मुगल पावर। उसके बाद हम rise of regional powers, regional powers जो खड़ी हुई हैं, ठीक है, हैदराबाद, बंगाल, सिख जो शक्ति डेवलप हुई है। उसके अलावा ब्रिटिश कंसोलिडेशन देखेंगे, ब्रिटिश ने भी जो है वो किस तरह अपने पैर जो है वो पसारने शुरू किए हैं। लेकिन सबसे पहले हम डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर पढ़ेंगे। लेकिन Modern Indian History का एक कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन दे दूं मैं आपको, ठीक है। Modern Indian History की आज आज से हमारी सीरीज शुरू हो रही है, और Modern History में मैंने आपको बताया था कि हमारी पढ़ने का तरीका क्या होगा। Modern History में हमारा पढ़ने का तरीका होगा एक्शन और रिएक्शन का कॉन्सेप्ट समझेंगे हम, यानी अंग्रेजों ने क्या एक्शन किया और भारतीयों का क्या रिएक्शन हुआ। तो एक तो ये कॉन्सेप्ट हमारा एक्शन और रिएक्शन, लेकिन हम अभी हम अंग्रेजों के या यूरोपियंस के भारत में शक्ति एस्टेब्लिश करने से पहले की स्टोरी देख लें। तो पहले की स्टोरी एक्शन और रिएक्शन की थ्योरी हम फिर फिर एस्टेब्लिश करेंगे, लेकिन अभी अंग्रेजों के बड़ी शक्ति बनने से पहले की क्या स्टोरी है, राइट। सो एक प्रिलूड तैयार करते हैं Modern Indian History का। सो Modern Indian History में हमने सबसे पहले देखना है एटीन सेंचुरी के इंडिया में क्या क्या घटनाएं घटी, राइट, जिससे नाइनटीन्थ सेंचुरी के लिए स्टेज सेट होता है। नाइनटीन सेंचुरी का जो इंडिया है उसमें अंग्रेजों ने उठा पटक करनी शुरू करी है।
यहां पर इस नाइनटीन सेंचुरी का जो इंडिया होगा इसमें हमें एक्शन और रिएक्शन की थ्योरी नजर आएगी, और ट्वेंटियथ सेंचुरी का जो इंडिया है उसमें हमें इंडियन नेशनल मूवमेंट धूमधाम से, मतलब पूरी स्विंग में जो है वो इंडियन नेशनल मूवमेंट नजर आएगा। ठीक है, सो सबसे पहले हम एटीन सेंचुरी में, सो एटीन्थ सेंचुरी में मैंने आपको बताया कि 1707 में औरंगजेब की हो गई मृत्यु। और औरंगजेब की मृत्यु जब हुई तो वो क्या क्या कर चुका था, सत्रह सौ छियासी, सत्रह सौ सतासी, seventeen eighty six, seventeen eighty seven में उसने क्या क्या किया, उसने बीजापुर और गोलकोंडा को जीता। फिर उसके बाद वो लगातार मराठों के साथ कॉन्फ्लिक्ट में रहा 1789 से 1800, सॉरी, उल्टा बोल दिया मैंने, 1686 और 1687, ठीक है, बीजापुर और गोलकोंडा को कैप्चर किया उसने। फिर 1689 से 1705 तक वो लगातार अंग्रेज मराठों से लड़ता रहा और जिसका कोई कंक्लूजन नहीं निकला। 1705 में वो दुखी होकर अहमदनगर चला गया 1706 में, ठीक है, और फिर वहां पर फाइनली उसकी मृत्यु हो गई। तो औरंगजेब की जब मृत्यु हुई तब मुगल एम्पायर अपनी पीक पर था, मतलब एक्सपेंशन जो है अगर आप देखेंगे तो मुगल एम्पायर अपनी पीक पर था, मतलब टेरिटोरियल एक्सपेंशन की अगर बात करें। लेकिन मुगल एम्पायर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बहुत ज्यादा वीक हो चुका था। क्यों? क्योंकि जो बादशाह है वो पिछले 25 सालों से दक्कन में युद्ध लड़ रहे थे और जीत नहीं पा रहे थे, कोई कंक्लूसिव विक्ट्री वो नहीं पा, नहीं मिल रही थी उन्हें, तो उससे मुगल प्रेस्टीज को बहुत धक्का पहुंचा हुआ था। उसके अलावा बीजापुर और गोलकोंडा को जीतने के लिए और फिर मराठों को जीतने के लिए रॉयल ट्रेजरी तक को खाली कर दिया गया था, तो इकोनॉमिक संकट थे। अपने मिलिट्री जनरल्स, दूसरे सामने वाले मिलिट्री जनरल्स को रिश्वत देने के लिए जागीरें बांटी गई थी, तो फ्यूडल सिस्टम जो है वो प्रेवलेंट था, जागीरदारी क्राइसिस जो है वो प्रेवलेंट था। यानी कि देखिए मुगल एम्पायर की समस्याओं में क्या क्या है, ठीक है, औरंगजेब की वजह से जो जागीरदारी क्राइसिस है वो बढ़ा, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो फ्यूडल हो गया, ठीक है, फ्यूडल एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन क्या हो गया, वीक। दूसरी चीज, रॉयल ट्रेजरी खाली हो जाने की वजह से इकोनॉमी जो है वो हो गई वीक, ठीक है, क्यों? क्योंकि रॉयल ट्रेजरी खाली है और प्रोविंसेस पर प्रेशर डाला गया कि तुम लोग जो है वो ज्यादा से ज्यादा टैक्सेस एक्सेप्ट करो, तो ज्यादा से ज्यादा टैक्सेस, टैक्सेस जो है वो जनता से एग्जैक्ट करने के चक्कर में जनता पर प्रेशर बढ़ाया गया, उल्टे सीधे टैक्स लगाए गए, जजिया वगैरह को इम्पोज किया गया, जिससे इंटर्न क्या हुआ, मतलब जजिया तो पहले लगा दिया गया लेकिन इवेंचुअली टैक्स जो है वो जनता से ज्यादा लिया गया।
इससे हुआ ये कि जो मतलब जनता है उसके अंदर भी रोष है, जो जमींदार हैं वो भी परेशान हो चुके हैं, प्लस फ्यूडल सिस्टम बढ़ता जा रहा है, तो धीरे धीरे जो सेंटर है वो कमजोर होता जा रहा है। तो सेंटर कहाँ कौन है? औरंगजेब कह लीजिए, राइट, यानी कि मुगल बादशाह। तो मुगल बादशाह की जो सरकार है उसकी, उसका एडमिनिस्ट्रेशन कमजोर होता जा रहा है, ठीक है, उसकी इकोनॉमी कमजोर होती जा रही है, जो पूरी मुगल सोसाइटी है, राइट, जो पूरी मुगल नोबिलिटी है उसमें एक डिस्ट्रस्ट फैलता जा रहा है और सबको समझ आ रहा है कि धीरे धीरे अब मुगल एम्पायर बिखर जाएगा, ठीक है। ऐसे में एक बहुत मतलब मैच्योर उम्र में, लगभग नब्बे साल की उम्र में औरंगजेब की हो जाती है मृत्यु। और औरंगजेब के मरते ही औरंगजेब के तीन लड़के जो कि खुद जो हैं वो बूढ़े हो चुके हैं ऑलमोस्ट, राइट, आधी उम्र तक खुद पहुंच गए हैं वो, वो आपस में लड़ते हैं शक्ति के लिए, ठीक है, क्योंकि कोई फिक्स्ड प्रीमोजेनिचर का रूल तो इस्लाम में है नहीं। और जो राज्य ऑलरेडी जागीरदारी क्राइसिस से जूझ रहा है, जिसका एडमिनिस्ट्रेशन डिसेंट्रलाइज्ड हो हो चुका है, जिसकी इकोनॉमी जो है वो हिल चुकी है, जिसकी रॉयल ट्रेजरी खाली है, उसमें अब अगर सक्सेशन का वॉर होगा तो आप लोग समझ ही सकते हैं कि डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं, यानी कि एम्पायर के ब्रेकडाउन की तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो मुअज्जम शक्ति में आते हैं बहादुर शाह पहले का टाइटल लेकर बैठते हैं, बहादुर शाह फर्स्ट का। लेकिन ऐसा करने में देख, मैंने आपको बताया था ना कि जितने भी मतलब तीन अगर राज, तीन अगर जो है वो राजकुमार आपस में लड़ रहे हैं तो तीनों के पीछे जो है वो उनके सपोर्टर्स होंगे। दैट मीन्स जो जीत कर आएगा उसके विरोधी के जो सपोर्टर्स होंगे उनको सप्रेस किया जाएगा, यानी नोबिलिटी में उछल उथल पथल जो है वो मची हुई है, ठीक है। और बहादुर शाह जफर जब शक्ति में आएंगे, दैट मीन्स कई जगह पर कॉम्प्रोमाइज करके शक्ति में आए हैं वो, कई कई नोबिलिटी को उन्होंने जो है वो अपना मतलब कई कई नोबिलिटी का उन्हें सपोर्ट है और कई उनके अपोज में है, राइट। और मुगल औरंगजेब के समय मुगलिया जो है वो आ, क्या बोलते हैं, प्रोविंसेस कौन कौन से हैं, ठीक है, आगे मैप में दिखाता हूं मैं आपको। देखिए, काबुल है, कुछ हिस्सा कंधार का है, सिंध है, मुल्तान है, पंजाब है, दिल्ली दोआब है, दिल्ली है, आगरा है, ठीक है, इलाहाबाद है, ऊपर अवध, मतलब ऊपर अवध और नीचे इलाहाबाद, बिहार और बंगाल, इधर उड़ीसा और गुजरात, इधर राजपुताना, राजपुताना में अजमेर और आम्बेर, मतलब क्या बोलते हैं, अजमेर, मारवाड़ और मेवाड़, उसके अलावा मालवा, ठीक है, उज्जैन, मालवा, इधर बुंदेलखंड, यहाँ पर जो है वो क्या बोलते हैं, गोंडवाना, इधर नीचे गोलकोंडा, इधर पूरा कौन कौन से, अहमदनगर, बीजापुर और इधर गोलकोंडा, और यहाँ पर हैदराबाद डेवलप हो रहा है अब, और नीचे दक्षिण में जो है वो विजयनगर के रेमिनेंट्स हैं। तो इस तरह ये एम्पायर औरंगजेब के औरंगजेब के समय तक जो ये ये मुख्य जो है वो प्रोविंसेस थे, राइट। अब इनमें से औरंगजेब नीचे लड़ रहा है और यहां पर मराठा शक्ति डेवलप हो रही है, और औरंगजेब मराठों को कंट्रोल कर नहीं पा रहा। तो औरंगजेब की समस्या क्या क्या है? मालवा या बुंदेल, मालवा तो नहीं लेकिन बुंदेलखंड का रीजन, ठीक है, यहाँ पर ये मालवा रख लीजिए, ये बुंदेलखंड का रीजन किसके अंडर? छत्रासल के अंडर आजाद हो चुका है। राजपूत जो है वो परेशान है, लेकिन अभी जय सिंह के बाद जो है फिर भी राजपूतों में प्रॉब्लम है, राइट। और जो बंगाल है वो तो हमेशा जब भी दिल्ली कमजोर होता है बंगाल अपने आप को आजाद कर लेता है, ठीक है। इधर कंधार और काबुल जो है वो अफगान शक्ति के कंट्रोल में आ गए, ठीक है। पंजाब में सिख जो है वो रिबेलियन है, दिल्ली के आसपास जाट सतनामी रिबेलियस हैं, राइट। गुजरात जो है वो गुजरात की सल्तनत अपने आप को तुरंत अलग कर सकती है। तो यानी कि औरंगजेब के मरने के समय पूरा मुगल एम्पायर जो है वो एक बटा हुआ है, मतलब यूनिफाइड नहीं है, यानी कि अगला जो शासक आएगा ना वो हैंडल नहीं कर सकेगा, ठीक है, ये बात तो पक्की है। तो इतना बैकग्राउंड तो हमारे पास ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, है ना। औरंगजेब की क्या क्या समस्याएं थी, अब औरंगजेब के जाने के बाद देखते हैं कि औरंगजेब के जाने के बाद जो बहादुर बहादुर शाह प्रथम जो आए, बहादुर शाह फर्स्ट, उसने कैसे हैंडल किया इन सिचुएशंस को, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं Decline of Mughal. सो पहला पॉइंट देखिएगा, the eighteenth century of eighteenth century was one of the most chaotic periods in the entire history of India. बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट में बहुत सारी चीजें जो है वो ऐड हो गई यहां पर। 18th Century India बहुत ज्यादा केओटिक है। अभी नाइनटीन सेंचुरी की बात नहीं कर रही हूं कि वहां पर अंग्रेजों की वजह से केओटिक केओस होगा, ठीक है। पॉलिटिकल उठापटक की बात कर रहे हैं हम, right. So eighteen century India में क्या क्या पॉलिटिकल उठापटक है? सबसे पहले तो decline of Mughals, right. Mughals के डिक्लाइन होने की वजह से जो मुगल प्रोविंसेस हैं जैसे कि अवध, बंगाल और हैदराबाद अपने आप को अलग कर लेंगे। सिख हमें धीरे धीरे एक अलग शक्ति के रूप में डेवलप होते हुए दिखेंगे। राजपूत, मालवा, बुंदेलखंड अलग हो जाएगा, मराठा एक अलग शक्ति डेवलप हो जाएगी। उसके अलावा गुजरात की सल्तनत तो है ही अलग। दक्षिण भारत में जो कर्ण आरकोट है वो एक अलग डेवलप हो जाएगा। त्रवणकोर, कोचीन, कैलिकट जो है वो अलग शक्तियां। उसके अलावा यूरोपियन शक्तियां डेवलप हो रही हैं वो अलग, और ये सभी आपस में लड़ रही हैं, ऑलमोस्ट सभी जो है वो आपस में कॉन्फ्लिक्ट में है। और इस कॉन्फ्लिक्ट का फायदा फिर धीरे धीरे, और यूरोपीय भी लड़ रहे हैं फिर इंडिया में ही, राइट। इंडिया में यूरोपियंस भी लड़ रहे हैं, ठीक है, फ्रेंच इंग्लिश से लड़ रहे हैं, इंग्लिश डचिस से लड़ रहे हैं, डच पुर्तगाली से लड़ रहे हैं, राइट। और फाइनली जो है वो इन सभी पॉलिटिकल टर्मोइल का फायदा किसने उठाया? ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। और ऐसे में जनता क्या कर रही है? अब यूनिफाइड कोड तो रहा नहीं कोई, ठीक है, कोई सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन तो रहा नहीं, तो ट्रेड के लिए जो लोकल ट्रेडर्स हैं या जो लोकल मर्चेंट्स हैं उनको अपने इमीडिएट ऊपर जो जमींदार हैं या इमीडिएट अपने ऊपर जो एरिस्टोक्रेट्स हैं उन पर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, और उन एरिस्टोक्रेट्स को बड़ी एक्सपोर्टिंग शक्तियों पर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, जो कि कौन है? यूरोपियंस। एक्सपोर्ट तो यूरोपियंस कर रहे हैं बड़े लेवल पर, ठीक है। सो दैट मीन्स अब भारत के जो वर्किंग क्लास है ना, जो भारत का प्रोड्यूसिंग यूनिट है, उनका मुनाफा, राइट, उनका प्रॉफिट जो है वो यूरोपियंस पर डिपेंड कर रहा है, जितना यूरोपियंस एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसी वजह से, राइट, मैं आपको जब ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी पढ़ाऊंगा ना तो आपको समझाऊंगा कि फेजेस क्या रहे हैं कॉलोनाइजेशन के। उसमें सबसे पहले फेज में हम देखेंगे कि इंडिया से प्रोड्यूस गुड्स या कच्चे माल को ले जाया जा रहा है बाहर, प्रोड्यूस गुड्स भी ले जाए जा रहे हैं और कच्चे माल भी, तो उससे भारतीय ट्रेडर्स को मुनाफा हो रहा है शुरू में। लेकिन इनिशियली जो भारतीय ट्रेडर्स को, भारतीय मर्चेंट्स को जो मुनाफा हुआ, सबसे धीरे धीरे आगे बढ़ते जो है वो अंग्रेजों ने फिर वो मुनाफा भी छीन लिया, राइट। सो हम देखेंगे ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी में कराऊंगा तो अलग अलग फेज है। पहले तैयार माल इंडिया से ले जाएगा, फिर कच्चा माल इंडिया से ले जाएगा। पहला जो भारत में पैसा इकट्ठा हुआ किसकी वजह से? यूरोपियन एक्सपोर्ट या यूरोपियन जितना भी मतलब बिजनेस है, यूरोपियन जितनी भी ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो जो भारत से सामान ले जा रही थी उससे भारत को मुनाफा हो रहा था। फिर जो मुनाफा भारत में इकट्ठा हुआ था वो फिर उन्होंने कैसे लूटा, ठीक है, खैर उसको हम डिटेल में समझेंगे। लेकिन यहां पर केओस है इंडिया में, 18th Century India में, देखेंगे कैसे कैसे, क्योंकि एक्सटर्नल इन्वेजन नॉर्थ इंडिया में नादिर शाह, अब्दाली के रिपीटेटिव इन्वेजन्स भी हुए हैं, ठीक है। सो एक कांस्टेंट स्टेट ऑफ वॉर जो है वो रहा, मतलब लगभग आप मान सकते हैं कि पूरी की पूरी 18th सेंचुरी में कांस्टेंट स्टेट ऑफ वॉर रहा, right. The Mughal Empire, which dominated the Indian subcontinent for more than 200 years, began to decline owing to the internal and external factors. अब मुगल एम्पायर डिक्लाइन हुआ, डिक्लाइन के कारण हम समझेंगे, इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स को दोनों देखेंगे, राइट। लेकिन मुगल एम्पायर जो कि 200 सालों से स्ट्रांग था, अकबर ने जो एडमिनिस्ट्रेशन सेट किया, मैंने आपको पूरी कहानी समझाई है ना, अकबर ने जो एडमिनिस्ट्रेशन सेट किया, जहांगीर ने उस एडमिनिस्ट्रेशन को चलाया, शाहजहां ने जागीरदारी क्राइसिस को शुरू कर दिया, औरंगजेब ने जागीरदारी क्राइसिस को पीक पर ले गया, और फिर औरंगजेब के जो सक्सेसर्स आए, बहादुर शाह, उसके बाद जहांदर शाह, फारूक सियार, ये सब इनकॉम्पिटेंट रूलर थे। ये जो प्रॉब्लम्स खड़ी कर गया था शाहजहां शुरू कर गया था, और औरंगजेब ने अपने एम्बिशंस की वजह से उन प्रॉब्लम्स को कम करने के बजाय और जो है वो मतलब क्या बोल सकते हैं, एम्पलीफाई कर दिया, ठीक है। लेटर मुगल्स जो है वो हैंडल नहीं कर सके और डिसइंटीग्रेशन हो गया। तो यहां पर पॉइंट बनेगा कि जो इंडिया में डिसेंट्रलाइजेशन बार बार हो जा रहा है, ठीक है, क्या दिस डिसेंट्रलाइजेशन और the feudal order comes natural to India? क्या ये भारत की या हिंदुस्तान की, हिंदुस्तान के शासकों की ये नेचुरल टेंडेंसी है, कि फ्यूडलिज्म से ही उनका जो है वो पेट भरता है, सेंट्रल अथॉरिटी वो नहीं मानते, ठीक है। क्यों? क्योंकि अशोका के बाद हमें डिसेंट्रलाइजेशन आता हुआ नजर आ रहा है। मैंने आपको बताया ना एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस ऑफ, अब यहां पर एक चीज ध्यान दीजिएगा, Modern History को पढ़ने का हमारा थोड़ा तरीका जो है वो चेंज हो जाएगा। हम प्रोसेस ऑफ चेंज देखेंगे, यहां पर भी चेंज आता हुआ हम देखेंगे, लेकिन जैसे हमने प्रोसेस ऑफ चेंज यानी इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच वो हमारे एंशिएंट और मिडिवल को पढ़ने की थी, ठीक है, मॉडर्न के लिए थोड़ी सी हमारी अप्रोच अलग हो जाएगी। तो जैसे हमने एंशिएंट और मिडिवल में क्या देखा, एडमिनिस्ट्रेशन में क्या, एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री में क्या प्रोसेस ऑफ चेंज है कि ऋग्वैदिक से मौर्य तक सेंट्रलाइजेशन है और फिर मौर्य से दिल्ली सल्तनत तक या मौर्य से राजपूतों तक डिसेंट्रलाइजेशन है, फिर राजपूतों के बाद दिल्ली सल्तनत ने फिर सेंट्रलाइजेशन किया, फिर दिल्ली सल्तनत में ही फिर से जो है वो फिरोज शाह तुगलक की वजह से डिसेंट्रलाइजेशन आया, फिर मुगलिया सल्तनत ने सेंट्रलाइजेशन की कोशिश करी और फिर अकबर के बाद फिर से, नॉट अकबर लेकिन औरंगजेब के बाद फिर से डिसेंट्रलाइजेशन हुआ। तो ये सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन का खेल हम एडमिनिस्ट्रेशन में देख रहे हैं, ठीक है। तो Decline of Mughal Empire का मतलब क्या है कि डिसेंट्रलाइज्ड हो गई अथॉरिटी। जो मुगल मुगल एम्पायर के अंडर जितने भी प्रोविंसेस थे उन्होंने अपने आप को आजाद कर दिया, अपने आप को इंडिपेंडेंट कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि सेंट्रल अथॉरिटी वीक हो गई। सेंट्रल अथॉरिटी इतनी वीक हो गई कि अगर कोई प्रोविंस अपने आप को आजाद कर रहा है तो सेंटर के पास शक्ति नहीं है कि जाकर उसके उस मतलब जिसने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किया है उसको अरेस्ट करके वहां पर सिस्टम जो है वो सेंट्रलाइज किया जाए, ठीक है। तो ऐसा यहां से ये कंक्लूजन भी निकलता है कि जो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन है वो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन ही था और मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन के दम पर ही उसने इंडिया को सेंट्रलाइज कर रखा था। यहां पर एक और देख रहे हैं, ये सारे पॉइंट जो हैं वो हमारे GS one as well as optional के लिए बन रहे हैं, मेंस के लिए सवाल है कि खासतौर पे ये मुगल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन था, मिलिट्री के दम पर ही मुगल सेंट्रलाइज थे, ठीक है। मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन एक मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन था, मिलिट्री के दम पर मौर्यन एम्पायर सेंट्रलाइज था। अंग्रेजों का एडमिनिस्ट्रेशन एक मिलिट्री एरिस्टोक्रेसी है, मिलिट्री के दम पर अंग्रेजों ने पूरे एम्पायर को सेंट्रलाइज कर रखा था। तो क्या फोर्स के इस्तेमाल से ही एम्पायर सेंट्रलाइज्ड रह सकता है? और अगर आपकी मिलिट्री स्ट्रांग नहीं है, अगर आपके पास स्ट्रांग फोर्स नहीं है, तो क्या डिसेंट्रलाइजेशन एक नेचुरल टेंडेंसी है किसी भी राज्य की? तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नेंस के सवाल भी हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको समझ भी आना चाहिए।
ठीक है। सो इस चैनल पर मैंने आपको बोला ना, इस चैनल पर आपको कॉन्सेप्ट मिलेंगे। देखिए फैक्ट्स के लिए तो बहुत सारे चैनल्स और बहुत सारे टीचर्स अवेलेबल हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि कम ज्यादा, कम ज्यादा की बात नहीं कर रहा हूं मैं, क्योंकि बहुत सारे टीचर्स, बहुत सारे चैनल्स जो हैं वो फैक्ट को कंसीडर करके करते हुए बहुत बेहतरीन और बहुत डिटेल में फैक्ट्स प्रोवाइड करते हैं। तो वहां कहीं ना कहीं एक गैप रह जाता है कॉन्सेप्ट तैयार कराने का स्टूडेंट का। वो कॉन्सेप्ट तैयार करने का गैप जो है वो मैं फिल करने का काम कर रहा हूं। तो कॉन्सेप्ट आप मेरे पास आकर तैयार कर सकते हैं, फैक्ट्स के लिए आपको बहुत सारे टीचर्स मिल जाएंगे। और मेरी वैसे कोशिश रहती है कि मैं ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्स भी कवर करूं, लेकिन हो सकता है कुछ एक फैक्ट जो है वो निकल जाए, राइट, क्योंकि ये तो मुमकिन नहीं है कि सभी लोग सारे फैक्ट जो है वो एक साथ इकट्ठा कर सकें, ठीक है। लेकिन कॉन्सेप्ट बेहतरीन तैयार हो, इस चीज की मैं पूरी कोशिश करता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको समझ आया कि 18th Century India में केओस है। दूसरा पॉइंट क्या है कि मुगल एम्पायर 200 साल से चल रहा है, अब वो डिसइंटीग्रेट हो रहा है। डिसइंटीग्रेशन के कारण हमने देखे जागीरदारी क्राइसिस से लेकर इकोनॉमी का डूब जाना, डिसेंट्रलाइज हो जाना अथॉरिटी का, ठीक है। और कई हम देखेंगे, मतलब डिक्लाइन होने के कई इंटरनल और एक्सटर्नल कारण हम एक्सप्लोर करेंगे आगे, राइट। नेक्स्ट चीज है numerous local powers try to assert their independence and foreign powers also attempted to make inroads into Indian subcontinent. अगली क्या घटना घटी 18th Century India में कि कई हमें नई प्रोविंशियल शक्तियां डेवलप होती हुई नजर आई, यानी हमें हैदराबाद में निजामी डेवलप होती हुई नजर आएगी, हमें मराठा एज एन ऑफिशियल शक्ति के रूप में एस्टेब्लिश होता हुआ नजर आएगा। मर-, मतलब मराठा पहले भी एक बड़ी शक्ति थी, अब मराठा और खुलकर आएंगे आगे, क्योंकि मुगल शक्ति कमजोर हो जाएगी, राइट। मुगल शक्ति कमजोर हो जाएगी तो अब एक मुगल लेवल का एक दूसरा एम्पायर बनने की क्षमता जो है वो हमें मराठों में नजर आएगी। बंगाल अपने ट्रेड पर ध्यान देगा, बंगाल अपना ईस्ट में मजेदार मजे में बैठा है, ठीक है। उसके अलावा अवध जो है वो हमें डेवलप होता हुआ नजर आएगा गंगा के मैदान में। दिल्ली और आगरा जो है वो सिमट कर छोटी-छोटी प्रिंसिपैलिटी के रूप में ब-, बच जाएंगे बस। और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से अफगानी जो है वो लगातार एंटर करते जाएंगे और फिर इवेंचुअली वहां पर एक सिख एम्पायर डेवलप होगा। राजपूत जो है वो अपने आप को फिर से छोटे-छोटे अपने राज्यों में कन्वर्ट कर देंगे और वो राजपूत राज्य आपस में लड़ते रहेंगे। मालवा में जो है, मालवा में भी सल्तनत अवेलेबल, मतलब एक अलग सल्तनत एस्टेब्लिश हो जाएगी। गुजरात में एक अलग सल्तनत एस्टेब्लिश हो जाएगी, ठीक है, जिस पर मराठे जो हैं वो इवेंचुअली कंट्रोल कर लेंगे गुजरात पर भी और गुजरात के एक बड़े हिस्से पर, मतलब कठियावाड़ वाले ए-, एरिया पर, खंबात वाले एरिया पर, ठीक है, सूरत, अहमदाबाद, ये सब जो इंपॉर्टेंट शहर हैं, ठीक है, कच्छ वाले को छोड़ के, कच्छ तो बंजर है, वहां से क्या फायदा निकल रहा है, है ना। और बुंदेलखंड में जो है वो छतरासल एक्टिव हैं, ठीक है, छतरासल राजपूत वहां पर एक्टिव हैं। तो इस तरह भारत में, हिंदुस्तान में छोटे-छोटे जो हैं वो कई सारे प्रोविंसेस डेवलप हो जाएंगे, ठीक है। कश्मीर अपने आप को अलग कर लेगा, राइट।
आगे बढ़ते हैं। पहली चीज आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं 18वीं सेंचुरी के भारत में, उसमें हम देखेंगे Decline of Mughal. ठीक है, सो मुगल्स का डिक्लाइन कैसे हुआ? तो मुगल्स का शक्ति में आना हमने देखा ना बाबर के साथ। बाबर आया भारत, ठीक है, बाबर लड़ने झगड़ने में उम्र बीत गई। हुमायूं आया, हुमायूं और शेरशाह का कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा, हुमायूं भी कुछ खास नहीं कर सका। लेकिन अकबर ने अपने लगभग 50 साल के टेन्योर में एक बहुत साउंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम प्रिपेयर किया। उस साउंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की वजह से जहांगीर ने जित मतलब जितने भी साल शासन किया, बाईस तेईस साल उस साउंड एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम को चला कर रखा। फिर शाहजहां ने एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी अपनाई और दक्कन की तरफ जो है वो बढ़कर अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार ली। और जो पैर पर कुल्हाड़ी पड़ी हुई थी, उस पैर में पैर पे जो कुल्हाड़ी पड़ी हुई थी उसको हटाने का काम नहीं किया औरंगजेब ने, इनफैक्ट तेल डालकर उसमें आग और लगा दी। ठीक है, सो बेसिकली हुआ क्या, जो साउंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम अकबर ने एस्टेब्लिश किया था, जहांगीर ने उसे चलाया, शाहजहां के समय उसका डिके शुरू हुआ और बहुत बुरी तरीके से जो है वो कमजोर हो गया वो औरंगजेब के समय। लेकिन अभी भी मुगल नाम का जो है वो सिक्का चल रहा था, मुगल प्रेस्टीज मौजूद थी। लेकिन औरंगजेब, जब तक औरंगजेब जिंदा था स्टिल जो है वो मुगल प्रेस्टीज जो है वो मौजूद थी। लेकिन औरंगजेब के जाने के बाद, औरंगजेब के जाने के बाद जो उसके सक्सेसर्स आए वो उस मुगल प्रेस्टीज को बरकरार नहीं रख सके। ठीक है, तो हम देखेंगे कि औरंगजेब के जाते ही 1707 में औरंगजेब के जाते ही किस तरह लगभग 50-60 साल में मुगल एम्पायर बिखर गया। ठीक है, now when Aurangzeb died the empire was the largest in India. ठीक है, एम्पायर जो है वो काबुल से लेकर दक्षिण तक फैला हुआ था, है ना, गोलकोंडा वाला एरिया जो है वो पूरा कवर किया हुआ था, Golconda Bijapur. Yet within about 50 years of his death the Mughal Empire disintegrated. क्यों, देखते हैं। राइट, सो ये मुगल एम्पायर है, देखिए विजयनगर तक जो है वो मुगल एम्पायर ने कंट्रोल किया था। लेकिन समस्याएं क्या थी, औरंगजेब ने इतना बड़ा एरिया कंट्रोल तो किया था, लेकिन औरंगजेब जो है वो लेटर पार्ट में यहां पर उलझा हुआ है। ठीक है, इसमें इतने रीजन में मराठा जो है वो एक्टिव है, औरंगजेब के रहते रहते इतने रीजन में मराठा जो है वो एक्टिव हो चुके हैं। राइट, बंगाल दूर है, राइट, दिल्ली और आगरा वाले एरिया में जो है वो पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है, क्योंकि जाट, सतनामी, ऊपर से सिख जो है वो लगातार रिबिल रिबेल जो है वो करते जा रहे हैं। बुंदेलखंड तो अपने आप को पहले ही छत्रासल के अंडर अलग कर चुका है, राइट। सो औरंगजेब के जाते ही औरंगजेब के पुत्रों ने जब आपस में लड़ाई लड़ी तो उन्होंने नोबिलिटी का साथ लिया होगा। ठीक है, राजपूत जो है वो औरंगजेब से नाराज हैं। ठीक, सो जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु हुई, औरंगजेब के पुत्र आपस में लड़े और मुअज्जम जब शक्ति में आए तब उन्हें जो है वो औरंगजेब जैसी पॉलिसी फॉलो करने का लग्जरी उनके पास नहीं थी, क्योंकि रॉयल ट्रेजरी खाली थी, वो लड़ नहीं सकते थे, वो रिबेलियंस को कुचल नहीं सकते थे।
क्योंकि उनके पास पैसा नहीं था रिबेलियंस को कुचलने का, तो उन्होंने अपनाई कंसिलिएटरी पॉलिसी। और कंसिलिएशन करने के लिए रिवॉर्ड्स देने पड़ते हैं, रिवॉर्ड देने के लिए पैसे हैं नहीं, दैट मीन्स क्या देना पड़ा होगा, जागीर देनी पड़ी होगी। और जब जागीर देनी पड़ती है तो आपको पता है क्या बढ़ता है, फ्यूडलिज्म बढ़ता है, जागीरदारी क्राइसिस बढ़ती है। और जागीरदारी क्राइसिस से क्या होता है, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी। और डिसेंट्रलाइजेशन जो है वो इवेंचुअली किसमें बदल जाता है, splitting up of the empire, जो कि हुआ भी, राइट, एग्जैक्टली यही हुआ। देखते हैं एक एक करके, राइट। सो मराठा शक्ति एक्सपेंड कर रही थी, देखिए मराठा दक्षिण में भी एक्सपेंड कर रहे हैं, हैदराबाद को परेशान कर रहे हैं, मराठा बंगाल की तरफ, उड़ीसा के रास्ते बंगाल की तरफ, मराठा अवध को प्रेशर डाल रहे हैं, ठीक है, मराठा जो है वो सिखों तक प्रेशर डालेंगे, दिल्ली आगरा के आसपास जाट हैं, सतनामी हैं, राइट। सो औरंगजेब के जाने के बाद ये शक्तियां जो हैं वो चार बड़ी शक्तियां, देखिए सिख हैं, जाट हैं, अवध, बंगाल, हैदराबाद और मराठा, ये कुछ बड़ी शक्तियां हैं। उसके अलावा और भी छोटी छोटी शक्तियां हैं, क्योंकि अंग्रेज भी धीरे धीरे पैर पसार रहे हैं अभी यहाँ पर, है ना। तो हम देखेंगे कि इन्हीं सब पावर्स में क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट हुआ और हमें फाइनली किन टुकड़ों में टूटता हुआ इंडिया नजर आता है, राइट। सो नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, Aurangzeb's death was followed by a war of succession among three sons, among his three sons. It ended in the victory of the eldest son, Prince Muazzam. अब प्रिंस तो है मुअज्जम, लेकिन पैंसठ साल के हैं जब शक्ति में आए, क्योंकि अकबर, क्योंकि औरंगजेब खुद जो है वो नब्बे साल का था, तो उसके पुत्र तो और उम्र के होंगे, ठीक है, मतलब उसके पुत्र जो है वो ठीक ठाक अधेड़ उम्र के हो गए। 65 year old prince ascended the throne under the name of Bahadur Shah, क्योंकि बहादुर शाह एक दूसरे भी रहे हैं जफर, इसलिए इनको बहादुर शाह पहला या बहादुर शाह प्रथम कह देते हैं, ठीक है। अब बहादुर शाह फर्स्ट 1707 से 1712, अब पैंसठ साल की उम्र में ही आया। औरंगजेब के अंडर पंजाब और कंधार वाले एरिया में काम कर रहे थे बहादुर शाह फर्स्ट। औरंगजेब के नाम से थर थर कांपते थे ये, ठीक है। औरंगजेब का इतना रुतबा था, औरंगजेब के लड़के जो हैं वो औरंगजेब के नाम पर थर थर कांपते थे। तो कह सकते हैं आपकी लेटर मुगल्स में, क्योंकि अब हम लेटर मुगल्स पढ़ेंगे ना, बहादुर शाह फर्स्ट के बाद जहांदर शाह, फारूक सियार, रंगीला मुगल, शाह आलम सेकंड, ठीक है, और बीच में जो है वो अकबर सेकंड आएंगे, फिर आखिरी में बहादुर शाह जफर सेकंड आएंगे, राइट। सो ये जो लेटर मुगल्स हम स्टडी करने जा रहे हैं, इन लेटर्स मुगल, इन लेटर मुगल्स में से सबसे काबिल जो हैं वो आप कह सकते हैं बहादुर शाह पहले ही थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि औरंगजेब के सबसे नजदीक ये रहे, तो काफी एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने सीखा हुआ था और काफी समय तक एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने संभाला भी हुआ था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में। लेकिन औरंगजेब के जाने के बाद ट्रेजरी इतनी खाली हो गई थी कि कंसिलिएटरी पॉलिसी अपनाने के अलावा इनके पास और कोई चारा था भी नहीं, है ना। ऑब्वियसली क्योंकि पैसा नहीं है, एम्पायर को जोड़कर रखना है तो अपनी नोबिलिटी को मनाना पड़ेगा, और नोबिलिटी को अगर अपने साथ जोड़कर रखना है तो उनको रिवॉर्ड देने पड़ेंगे, कुछ तो रिश्वत देनी पड़ेगी, राइट। और रिवॉर्ड देने के लिए पैसा है नहीं तो उनको या तो टाइटल दो, अच्छी पोस्ट पर बिठाओ, या तो अच्छी पोस्ट पर बिठाएंगे तो सैलरी नहीं है, सैलरी देने का पैसा नहीं है तो अच्छी जागीरें देनी पड़ेंगी, ठीक है। ही वाज, और अच्छी अगर आप जागीरें देते हैं तो वो जागीरें हेरिडिटरी हो जाएंगी, और कल को जिन जिन को आपने जागीरें दी हैं वो अपना अपना एम्पायर कार्व आउट करके बैठ जाएंगे, ठीक है, अपना अपना अलग जो है वो राज्य कार्व आउट करके बैठ जाएंगे। इसी से तो डिसइंटीग्रेशन हुआ ना मुगल्स का। He was the first and the last of the later Mughals to wield real authority. Real authority मतलब बहादुर शाह पहले के पास थी शक्ति, बहादुर शाह पहले के दो वजीर थे ना, वो बहादुर शाह फर्स्ट पर प्रेशर नहीं डाल रहे थे, ठीक है। सो अंतिम मुगलों में से एकमात्र मुगल जिसके पास असली अथॉरिटी थी, उसके बाद सारे पपेट हैं, लाइन से उसके बाद सारे मुगल जो हैं वो आपको पपेट नजर आएंगे, ठीक है। He was learned, dignified and tried to reverse some of the narrow-minded policies and measures adopted by Aurangzeb. अब औरंगजेब की पॉलिसीज क्या क्या थी? औरंगजेब की हिंदू पॉलिसी, औरंगजेब की राजपूत पॉलिसी, औरंगजेब की डेक्कन पॉलिसी। औरंगजेब की हिंदू पॉलिसी में औरंगजेब ने जजिया लगा रखा था, ठीक है, और कई तरह के कर जो है वो हिंदुओं पे लगा रखे थे, मंदिरों को तोड़ने की पॉलिसी थी। औरंगजेब की राजपूत पॉलिसी में औरंगजेब जो है वो राजपूतों को आपस में भी लड़ा रहा था और राजपूतों को कन्वर्जन करवाने के चक्कर में भी था, राजपूतों से लड़ रहा था औरंगजेब। और तीसरा, औरंगजेब की डेक्कन पॉलिसी में औरंगजेब ने लगभग 25 साल बिताए, ठीक है, जिस वजह से वो बीजापुर गोलकोंडा को जीत तो सका, लेकिन मराठों से वो लगातार जो है वो हारता भी रहा और कंक्लूसिव विक्ट्री नहीं पा सका मराठों से, अगर जीता भी तो। हिंदू पॉलिसी में मंदिर तोड़ने की वजह से जाट, सतनामी और सिख तक सब जो है वो परेशान थे मुगल से। सो मुगल्स के कोई खास जो है वो दोस्त नहीं थे उस समय, राइट। उनका पैसा ही उनका दोस्त था, उनकी आर्मी ही उनकी दोस्त थी। आर्मी के दम पर जो है वो सबको सब्जुगेट कर ले रहे थे वो। सो मिलिट्री गवर्नरशिप के दम पर जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था, और मिलिट्री चलती है इकोनॉमी से। साउंड इकोनॉमी होगी तो साउंड मिलिट्री होगी, ठीक है, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन भी अच्छा होना चाहिए, लेकिन इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा हाल है, हाथ है। और इकोनॉमी तभी स्ट्रांग होती है जब सेंट्रलाइज हो, समझ रहे हैं? सारी चीजें आपस में बहुत मतलब कई रेशमी धागों से जुड़ी हुई हैं चीजें, है ना। इकोनॉमी एडमिनिस्ट्रेशन से, एडमिनिस्ट्रेशन मिलिट्री से, ये सारी जुड़ी हुई है, राइट। सो आप ऐसा नहीं कह सकते कि केवल एडमिनिस्ट्रेशन से चल जाएगा, नहीं, इकोनॉमी भी स्ट्रांग होनी चाहिए। एडमिनिस्ट्रेशन इकोनॉमी दोनों स्ट्रांग है, उसके साथ मिलिट्री गवर्नरशिप भी स्ट्रांग होनी चाहिए, ठीक। तो पैसा था नहीं क्योंकि डिसेंट्रलाइजेशन हो रहा था, और युद्ध जीतने में जो सारा पैसा लगा दिया था उस वजह से रॉयल ट्रेजरी खाली थी। सो ऐसे में क्या फॉलो करना पड़ा? ऑब्वियसली बहादुर शाह फर्स्ट को ही फॉलोड अ कंसिलिएटरी पॉलिसी।
Towards the Rajput and Maratha. ठीक है, शक्तियां कौन कौन सी उभर गई हैं लेटर मुगल में? लेटर मुगल में अब उसको राजपूतों से निपटना है, सिखों से निपटना है बहादुर शाह को, ठीक है, जाटों से निपटना है, बुंदेलों से निपटना है, ठीक है, बंगलों से निपटना है, बंगाल के जो नवाब हैं वो सोचते हैं कि हम अपने आप को अलग कर लें, ठीक है, और मराठों से निपटना है। तो राजपूतों और मराठों के प्रति तो उसने क्या किया, conciliatory policy, but a very strict policy towards Sikh, क्योंकि बहादुर शाह पहला पंजाब वाले एरिया में ही गवर्नर था, तो सिखों के साथ बहादुर शाह पहले की बहुत पहले से जो है वो खींचतान चली आ रही थी, ठीक है। सो इसी वजह से स्ट्रिक्ट पॉलिसी टुवर्ड सिख्स, सिखों के लिए इसीलिए स्ट्रिक्ट पॉलिसी, क्योंकि वो बहुत पहले से, क्योंकि औरंगजेब के समय से ही वो पंजाब का गवर्नर था, लाहौर का गवर्नर रहा है, ठीक है, बहादुर शाह पहला कुछ समय, अ, कुछ समय तक काबुल का और फिर लाहौर का गवर्नर रहा है, यानी नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में गुजारा उसने, गुजारा उसने ज्यादातर समय, ठीक है। सो ये एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट मैप है। 1700 से 1792 में इंडिया में क्या-क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुए, मैं आपको इस मैप को एक बार जूम इन करके दिखाता हूं, देखिएगा। सबसे ऊपर अब ये मुगल एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन देख रहे हैं हम, किन किन टुकड़ों में टूटा, तो बहुत इंपॉर्टेंट मैप है, ध्यान से देखिए। सबसे ऊपर है dominion, dominions of Zaman Shah. Zaman Shah कौन है? जिमोन शाह दुर्रानी, ये अफगानी एम्पायर है, ठीक है, दिख रहा है आपको। तो अफगानी एम्पायर के हाथ में चला गया है इंपॉर्टेंट शहर काबुल और कंदाहार जो है वो बलूची वाला एरिया, ये अफगानियों के हाथ में चला गया, मुगल्स का, ठीक है। ऊपर आप देख रहे हैं काफिरिस्तान और मतलब ये जो पूरा बल्ख वाला एरिया है वो चला गया अफगानियों के हाथ में, राइट। अब यहां पर उसके नीचे सिख राज्य जो है वो मजबूत है, देख लीजिए, ठीक है, यहां पर नीचे सिख मजबूत हो गए हैं, राइट। उसके नीचे आ गए हैं राजपूताना, राजपूताना स्ट्रांग हो गए हैं। सिंध में अलग जो है वो एक हिंदू शाही चल रही है, एक हिंदू राज्य चल रहा है सिंध का। उसके अलावा मराठा शक्ति देखिए, सिंधिया एंड होलकर जो है वो दिल्ली आगरा तक पहुंच गए हैं। ये 1760 के बाद की कहानी है कि मराठा जो है वो दिल्ली और आगरा तक पहुंच जाएंगे और केवल दिल्ली में छुप कर बैठ जाएगा, मतलब दिल्ली में तो बैठ ही नहीं सकता शाह आलम सेकंड, वहां तो मार दिया जाएगा उसे, ठीक है। तो मराठे जो है वो बहुत प्यार से इलाहाबाद से जो है वो अपनी शरण में लेकर आते हैं, दिल्ली के लाल किले में जाकर बिठाते हैं शाह आलम सेकंड को, राइट। सो दिल्ली और आगरा जो है वो देख रहे हैं आप, सिंधिया और होलकर मराठों के कंट्रोल में, ठीक है। मालवा ग्वालियर वाला एरिया जो है वो मराठों के कंट्रोल में है। ये राजपुताना में देखिए तो राजपुताना में कौन कौन है, मारवाड़ आपको दिख रहा है, मेवाड़ आपको दिख रहा है और जयपुर, जयपुर यानी कि अंबर है, इधर ऊपर बीकानेर, जैसलमेर, ये सब राजपुताना मौजूद है यहाँ पर, राइट।
अलग शक्ति है राजपूताना। अच्छा जी, यहाँ पर मालवा बुंदेलखंड जो है वो मराठों के कंट्रोल में, देख रहे हैं आप, मालवा मराठों के कंट्रोल में आ गया, बुंदेलखंड मराठों के कंट्रोल में आ गया। इधर ये एरिया किसका था, इतना एरिया, ये एरिया बीजापुर और गोलकोंडा का होना चाहिए था वैसे तो, ठीक है, तो ये बीजापुर और गोलकोंडा जो है वो मराठों के कंट्रोल में है, राइट। इनफैक्ट उड़ीसा तक का एरिया जो है वो मराठों के कंट्रोल में है, है ना। एक सेकेंड, ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉलो करें इस मैप को। यहां पर देखिए मराठा कन्फेडरेसी एक्टिव है, राइट, ये पूरा एरिया जो है वो मराठों का ही है। अच्छा, यहाँ पर सरकार जो तेलंगाना वाला एरिया है वो अब सरकार के नाम से जाना जाता है, ठीक है, सरकार हो गया। अच्छा, नीचे कर्नाटक है, ठीक है, मद्रास में अंग्रेज एक्टिव हैं। अच्छा, इधर एक जो है वो टीपू सुल्तान का डोमिनियन, यानी कि ये मैसूर एक्टिव है, मैसूर के साथ मालाबार है, नीचे त्रवणकोर आपको नजर आ रहा है, इधर दिंदीगुल, राइट। अच्छा, ऊपर आप चलेंगे तो ये पूरी मराठा डोमिनियन है, ठीक है। यहाँ पर वेस्ट कोस्ट, ये वेस्ट कोस्ट यहाँ मराठा, इतना हिस्सा वेस्ट कोस्ट मैसूर, इतना हिस्सा मालाबार, ये हिस्सा जो है वो त्रवणकोर के कंट्रोल में, राइट। एक सेकेंड, एक सेकेंड। अच्छा, ये इतना ईस्ट कोस्ट की बात करें तो ये इतना निचले हिस्से जो है वो कर्नाटक के कंट्रोल में, लेकिन यहाँ पर देखिए मद्रास से लेकर पौंडीचेरी से लेकर कराईकल, नागपट्टनम, ये सारे पोर्ट्स हैं, ठीक है। मसूलीपट्टनम, यनाम, आ, क्या बोलते हैं इधर, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं। तो ये मैप काफी इंपॉर्टेंट है आपको, 1700 का बहुत डिटेल्ड मैप है ये, और बहुत सारी इंपॉर्टेंट राज्यों के बारे में जानकारी देता है, ठीक है। अच्छा, यहां पर देख लीजिए अवध, अवध और अवध के नीचे क्या था, आ, क्या बोलते हैं, इलाहाबाद। अवध और इलाहाबाद जो है वो अब मर्ज हो चुके हैं। अवध मतलब इलाहाबाद वाला रीजन जो है वो कंट्रोल कर लिया है किसने, मराठों ने। देख रहे हैं आप, इलाहाबाद मराठों के कंट्रोल में। ऊपर अवध है, अवध जो है वो एक अलग शक्ति है। अवध के ऊपर रोहेलखंड आपको नजर आ रहा है, और रोहेलखंड के ऊपर जो है वो ये हिमालय, ये नेपाल के कंट्रोल में इतना एरिया, देख रहे हैं आप, इतना एरिया नेपाल के कंट्रोल में। अच्छा, इधर आ गया आपका बिहार, ये दिख रहा है आपको, ये बिहार और ये है बंगाल, तो ये बंगाल के कंट्रोल में ही है पूरा बिहार, लेकिन यहाँ थोड़ा सा हिस्सा जो है वो आपको पटना और बनारस का अलग नजर आ रहा है इतना, राइट। ऊपर जो है वो भूटान और इस साइड असम, यहाँ पर त्रिपुरा अलग है, चिट्टागोंग। तो ये काफ़ी डिटेल्ड मैप है और इंडिया की उस समय की शक्तियों के बारे में आपको काफ़ी अच्छी जानकारी देगा, है ना, ठीक है। डोमिनियंस ऑफ गायकवाड़, देख रहे हैं आपको गायकवाड़ की डोमिनियन है कहां पर, गुजरात में। तो आई होप यहां से आपको पता चला होगा। ये देखिए भावलपुर, मुल्तान वाले एरिया में नीचे भावलपुर है ये, right. So this was later Mughal, right. Mughal empire के टूटने के बाद इंडिया जो है वो इतने हिस्से में टूटा। अब यहां पर मराठों की बात करें हम तो देखिए ये राजपूताना, ये इतना मराठों का एरिया है, ठीक है। और ये निजाम है। अच्छा एक चीज तो मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपको बीच में दिखाना ही भूल गई, ये निजाम है, this is dominion of Nizam, Hyderabad, right, this is Hyderabad का रीजन है, मतलब निजाम का एरिया है, है ना। और ये पेशवा की डोमिनियंस है। सो इसमें जूम करके देखें आप, ये dominion of Scindia and Holkar, इतना जो है वो dominion of Scindia and Holkar, ये है डोमिनियन ऑफ पेशवा, ठीक है। सो मराठों की शक्ति, ये नीचे हैदराबाद, ये मैसूर, ये कर्नाटक, ये सरकार, ये बंगाल और बिहार और उड़ीसा, राइट। ये आ गया आपका अवध। इतना हिस्सा जो है वो मराठों के कंट्रोल में, ये सारा हिस्सा, राइट। ये जो बीच का हिस्सा मराठों के कंट्रोल में, यहाँ सिख और ये अफगानियों के कंट्रोल में इतना, और ये सिंध। तो इतने हिस्से में जो है वो हमारा मुगल एम्पायर टूट जाएगा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग मैप है, इसको फॉलो कीजिएगा, बहुत मजा आएगा आपको इस मैप को फॉलो करने में, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। हाँ एक ये मैप है, इस मैप में देखिए मुगल एम्पायर 1707 में मराठा किंगडम केवल कोंकण वाले कोस्ट लाइन में एक्टिव थी, लेकिन मुगल्स के जाते ही, मतलब किसके किसकी शक्ति से खत्म होते ही, औरंगजेब के शक्ति से जाते ही मराठों ने धीरे धीरे गुजरात, मालवा, बुंदेलखंड, गोलकोंडा, सरकार वाला रीजन, ठीक है, और ये कोंकण वाली पूरी कोस्ट लाइन तो कंट्रोल करी है। लेकिन यहाँ पर कौन है, हैदराबाद है, इधर जो है वो मैसूर है, इधर कर्नाटक है, नीचे त्रावणकोर है, राइट। और ये मुगल डोमिनियंस है, इतना ये मुगल, लेकिन अभी ये मुगल डोमिनियन जो है वो धीरे धीरे इनके हाथ से निकलेगा। ये अवध है, ठीक है, ये इतना हिस्सा बंगाल है, और ये जो बची हुई मुगल डोमिनियन है ये भी हाथ से निकल जाएंगी, ठीक है, मुगल्स के। तो ये मैप भी अच्छा है, इस मैप को भी फॉलो कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। To extend control over Marwar and Amber, तो हम बात किसकी कर रहे हैं, बहादुर शाह पहले की, है ना। So to extend control over Marwar and Amber, he forced Ajit Singh of Marwar to submit to the Mughal authority. अब पहले शुरुआती फेज में बहादुर शाह जफर की पॉलिसी राजपूतों की तरफ जो है वो थोड़ी सी सख्त रही, धीरे धीरे कंसिलिएटरी हुई, ठीक है। मारवाड़ एंड अंबर को कह रहा है कि forced Ajit Singh of Marwar to submit to the Mughal authority. He tried to replace Jai Singh with his younger brother Vijay Singh. So Amber के, ठीक है, आमेर के जय सिंह, जिनको फिर मिर्जा सवाई जय सिंह का टाइटल मिलेगा, उनको रिप्लेस किया यंगर ब्रदर विजय सिंह से। बोथ अजीत एंड जय सिंह। अब ये अजीत सिंह और जय सिंह याद रखना है आपको, ठीक है, मारवाड़ के अजीत सिंह और आंबर के या जयपुर के जय सिंह, इन दोनों की ही डिमांड थी कि हमें बड़े मनसब दिए जाएं, हम, हमने मुगल्स का साथ दिया है औरंगजेब के समय से, ठीक है, इन दोनों की ऐसी डिमांड थी। लेकिन इन दोनों की डिमांड्स जो हैं वो ध्यान रखना है आपको। बहादुर शाह जफर, सॉरी नॉट जफर, लेकिन बहादुर शाह पहला अजीत सिंह और जय सिंह की डिमांड्स जो है वो पूरी नहीं कर रहा था। इनकी डिमांड फिर आगे जहांदर शाह ने पूरी करी है, बताऊंगा कैसे। Were later restored to their demand for high mansab ranks and offices of subedar of important provinces were not accepted. ठीक है, ये बेसिकली कह रहे थे कि हमें मालवा और गुजरात के, या मालवा और गुजरात वाला रीजन जो है वो हमें वहां का मनसबदार बनाओ, लेकिन बहादुर शाह जो है वो नहीं मान रहा था। क्यों? क्योंकि बहादुर शाह जिन लोगों की वजह से, ठीक है, मतलब अपनी नोबिलिटी की वजह से वो शक्ति में आया था, उनको भी तो कंसिलिएट करना था ना, उनके लिए उसने रखी थी मालवा और गुजरात की शक्ति, राइट। नेक्स्ट चीज, मराठों के प्रति क्या कंसिलिटरी पॉलिसी है। अकबर ने शाहू को कैद करके रखा हुआ था, ठीक है। सो सन ऑफ संभाजी, संभाजी जिसको सॉरी मैं अकबर बोल दे रहा हूं, औरंगजेब ने, औरंगजेब ने संभाजी को मारा था, ठीक है, 1689 आपको याद होगा। उसके बाद मराठे जो है वो भड़क गए थे। संभाजी को मारने के बाद शाहू को जो है वो औरंगजेब ने अपनी कैद में रखा हुआ था, ठीक है। Who was Mughal captivity in 1707. He grant, granted them Sardeshmukhi of Deccan but not the Chauth. बहुत इंपॉर्टेंट। बहादुर शाह पहले ने मराठों को सरदेशमुखी दिया, चौथ नहीं दिया, कि वो दक्कन वाले एरिया से सरदेशमुखी कलेक्ट कर सकते हैं लेकिन चौथ नहीं लेंगे। अभी देखिए यहां पर ना मराठों को यह कहा जा रहा है कि तुम मुगल डोमिनियंस के अंडर ही हो, लेकिन स्टिल तुम अपना एडमिनिस्ट्रेशन खुद चलाओ और सरदेशमुखी तुम मतलब सरदेशमुखी कलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरह का इंपैक्ट है, राइट। सो जबकि हम हम मैप में डिपिक्ट कर सकते हैं कि मराठे अलग हो गए हैं 1707 के बाद, या उससे पहले से ही मराठे अलग हैं, बट स्टिल मुगल बादशाह के ऑर्डर्स, मुगल ऑफिशियल ऑर्डर्स जो हैं वो मुगल बादशाह के जा रहे हैं। सो मुगल बादशाह जो है वो रिकग्निशन प्रोवाइड कर रहा है। जैसे आज इंटरनेशनल गवर्नमेंट्स या बड़े देश रिकग्निशन देते हैं ना किसी देश को कि तुम भी देश हो, तो मुगल बादशाह इस तरह रिकग्निशन दे रहा है कि, और मुगल बादशाह ने देखिए यहाँ पर बहादुर शाह ने ना एक बहुत बढ़िया गेम खेला। इसने शाहू को रिलीज कर क्यों किया? क्योंकि शाहू जाते ही फिर ताराबाई से लड़ेगा। क्यों? क्योंकि ताराबाई जो है वो लंबे समय से मतलब मुगल्स को लीड कर, सॉरी नॉट मुगल्स, लेकिन मुगल्स के खिलाफ मराठों को लीड कर रही थी, और शाहू और ताराबाई के बीच में फिर क्लेम आ जाएगा कि कौन बैठेगा अब गद्दी पे, राइट।
He also did not recognize Shahu as the rightful Maratha king, thus keeping the fight for supremacy going between Tarabai and Shahu. Shahu को रिलीज तो किया लेकिन शाहू को मराठा किंग रिकॉग्नाइज नहीं किया उसने, जिससे शाहू और ताराबाई फिर डिसाइड करे लड़के, और अगर मराठे लड़ रहे हैं तो कमजोर है, जिस चीज का फायदा जो है वो मुगल उठा सकते हैं। ये बहादुर शाह का प्लान था कि ये दोनों लड़ेंगे और इनका फायदा उठाकर हम इनके डोमिनियन को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ठीक है, ही मेड रिकंसिलिएशन विद अब गुरु गोबिंद सिंह, जिनसे औरंगजेब लड़ता रहा, और गुरु गोबिंद सिंह ने मदद करी। अब यहां पर ना एक बहुत इंपॉर्टेंट देखिए, बहादुर शाह जफर पंजाब वाले एरिया में यानी लाहौर वाले एरिया में एज अ गवर्नर अपॉइंटेड था, और तब तक वो सिखों, औरंगजेब के ऑर्डर्स पर सिखों पर जो है वो कंट्रोल किया हुआ था। लेकिन औरंगजेब के जाने के बाद इन्हीं सिखों की सहायता से, गुरु गोबिंद सिंह जी की सहायता से, गुरु गोबिंद सिंह जी की सेना की मदद से बहादुर शाह जफर जो है वो शक्ति में आया भी। तो गुरु गोबिंद सिंह को ग्रांट किया उसने एक मनसब, और गुरु गोबिंद सिंह जी को मतलब अपने साथ जो है वो दक्कन के एक्सपीडिशन में ले गया कि दक्कन में जो अब मराठे आपस में लड़ रहे हैं उसका फायदा उठाकर हम मराठों को कंट्रोल करते हैं। ठीक है, so conciliatory policy toward Rajput but not so much, राजपूतों को उनकी डिजायर्ड पोजीशंस नहीं दी। शाहू को रिलीज किया लेकिन शाहू और ताराबाई आपस में लड़ रही हैं। ठीक है, सिख गुरु गुरु गोबिंद सिंह को मनसबदारी प्रोवाइड करी। ठीक है, but after the death of Guru, अब गुरु की भी मृत्यु हो गई कुछ टाइम बाद, Sikh once again raise revolt under the leadership of Banda Bahadur. अब गुरु के साथ तो अच्छे रिलेशन बन गए थे बहादुर शाह जफर के, लेकिन बंदा बहादुर ने अब वापस जो है वो बंदा बहादुर कौन से एरिया में, पंजाब की तरफ मूव किया, और पंजाब में उसने सरहंद से शुरू करते हुए लाहौर तक कई सारे जो हैं वो मुगल सूबेदारों को मतलब मारा, परेशान किया, उनके शहरों को लूटा गया। ठीक है, और अपनी वहां पर पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है वो बंदा बहादुर ने एस्टेब्लिश करने की कोशिश करी। फिर बहादुर शाह जफर को बंदा बहादुर को कंडेम करना पड़ा। The Mughal authority defeated Banda Bahadur at Lohgarh, a fort built by Guru Gobind Singh, which was later recovered in 1712 by the Sikh. ठीक है, Bahadur Shah made peace with Chhatrasal. अब गुरु गोबिंद सिंह के साथ कंसिलेटरी पॉलिसी, उनको मनसबदारी, लेकिन बंदा बहादुर के साथ जो है वो कोई कंसिलेटरी पॉलिसी नहीं। बंदा बहादुर के खिलाफ जो है वो युद्ध लड़ा गया और लोहगढ़ में बंदा बहादुर को, मतलब लोहगढ़ के फोर्ट के अंदर बंदा बहादुर को छिपना पड़ा। ठीक है, मतलब शरण लेनी पड़ी और फोर्टिफिकेशन का घेरा डाला गया और इवेंचुअली बंदा बहादुर को वो फोर्टिफिकेशन छोड़कर ही हैड टू फ्ली, अपने आप को जो मतलब वहां से उनको भागना पड़ा। फिर बाद में उन्होंने बंदा बहादुर ने रीइंफोर्स किया अपने आप को और फिर लोहगढ़ का किला इवेंचुअली उन्होंने छुड़वा लिया। ठीक है, तो ये तो चलता रहता है ना, मतलब किले पर सीज डलता है, फिर वो शक्ति किले को छोड़कर भाग जाती है, कुछ समय बाद रीइंफोर्स करती है और फिर से किला छुड़वा लेती है। तो ये तो स्कर्मिशेस, बैटल्स, सीजेस जो हैं वो चलती रहती हैं वॉर के, वॉर पीरियड में। लेकिन एक वॉर की स्टेज में सिख फिर से आ गए, पॉइंट यहाँ पर ये है, राइट। नेक्स्ट, छतरासल यानी कि अब बुंदेलखंड के साथ क्या रिलेशन है, तो छतरासल ने अपने आप को जो है वो अलग शासक के रूप में और एक अलग राज्य के रूप में एस्टेब्लिश कर लिया था बुंदेलखंड को, राइट, यानी कि ईस्टर्न मालवा को। Bahadur Shah made peace with Chhatrasal, the Bundela chief and the Jat chief. और जाटों के साथ भी क्या किया, चूरमान है जाट राजा, so Jatram Churman who joined him in the campaign against Banda Bahadur. So Churman को भी उसने, बहादुर शाह ने चूरमान को भी अपने साथ जोड़ा और चूरमान को बंदा बहादुर से लड़ने ले गए वो, राइट। सो यहां पर किस किस के साथ कंसिलिएटरी है बहादुर शाह की, तो राजपूतों के साथ, मराठों के साथ, बुंदेलों के साथ, जाटों के साथ। किसके साथ नहीं है, तो इनिशियली सिखों के साथ भी, लेकिन बंदा बहादुर के साथ नहीं, ठीक है। तो अपने आस पड़ोस की शक्तियों को कंसिलिएट करने की वो कोशिश कर रहा है, लेकिन जब तक बहादुर शाह जीवित है एडमिनिस्ट्रेशन उसके कंट्रोल में था। और इन सबको कंसिलिएट कैसे किया उसने, इन सबको जागीरें बांटी, क्योंकि पैसे देने के लिए तो है नहीं ना पैसे उसके पास, ट्रेजरी खाली पड़ी है, तो इन सबको जागीरें दी। और जागीरें देने का घाटा क्या होता है, फ्यूडलिज्म बढ़ता है, राइट। आगे देखते हैं, he adopted more tolerant attitude toward Hindus. अच्छा, हिंदू पॉलिसी क्या है बहादुर शाह की? सो हिंदू पॉलिसी है tolerant. There was however a deterioration in the field of administration in his reign because the lavishly granted jagirs and promotions to his officials. Khafi Khan called him Shah Bekhabar, headless king. He died in 1712. तो ध्यान रखना आपको, खाफी खान ने बहादुर शाह पहले को शाह बेखबर कहा है कि इस शाह को खबर ही नहीं है कि उसके पीछे उसकी जो नोबिलिटी है वो कितना खतरनाक, क्योंकि बहादुर शाह बूढ़े हो चुके हैं और सबको पता है कि बहादुर शाह शक्तिशाली है, लेकिन उसके बाद बहादुर शाह के जो आ, मतलब बहादुर शाह के जाने के बाद जो भी मुगल आएगा वो है नहीं, वो भोग विलास में उतरे हुए हैं, ठीक है, वो नशे में पड़े हुए हैं। सबसे पहली बात तो अफीम का नशा खा गए इन्हें, मुगल्स को अफीम और शराब का नशा डुबा गई, ठीक है। सो शाह बेखबर इसलिए कहा गया खाफी खां द्वारा क्योंकि बहादुर शाह जफर को पत, बहादुर शाह पहले को, नॉट जफर, बहादुर शाह पहले को पता ही नहीं था कि उसकी कोर्ट जो है उसके खिलाफ कितना गहरा षड्यंत्र रच रही थी और जो जागीरें वो बांटे जा रहा था उस वजह से उसकी इकोनॉमी को कितना लंबे समय का जो है वो, मतलब उसकी इकोनॉमी या उसका एम्पायर जो है वो डिसइंटीग्रेशन की तरफ बढ़ रहा था, ठीक है। इसलिए शाह ए बेखबर आप ध्यान रखेंगे कहा गया बहादुर शाह को। 1712 में बहादुर शाह की मृत्यु हो गई, ठीक है, 70 साल की उम्र में। अब बहादुर शाह के मरते ही फिर से क्या हुआ, because there was no clear rule for primogeniture, तो फिर से बैटल ऑफ एक्सेशन हुई। अब ये एसेशन की वॉर में अब की बार जो है वो पहले एसेशन की वॉर हुमायूं के समय, हुमायूं ने तो अकबर को नॉमिनेट कर दिया था, राइट, लेकिन अकबर के बाद जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, असेशन की जो वॉर है वो प्रिंस लड़ते थे और वजीर लोगों का हाथ होता था, लेकिन इतना बड़ा नहीं, प्रिंस लोग मजबूत हुआ करते थे, ठीक है। लेकिन अब वो प्रिंस लोग मजबूत क्यों होते थे? क्योंकि अकबर ने फिक्स किया था मनसबदारी सिस्टम में, जाट सवार वाला सिस्टम, कि पांच हजार से जो ऊपर के जाट होंगे ना वो केवल प्रिंसेस के पास होंगे, यानी सात हजार के सैनिक या दस हजार के घुड़सवार, मतलब दस हजार सैनिक या सात हजार सैनिक रखने की क्षमता केवल प्रिंसेस के पास हुआ करती थी और नहीं। लेकिन जहांगीर के समय के बाद दुइस्पा सीस्पा लगने की वजह से जो नॉर्मल मनसबदार भी है ना, जो मतलब किसी और लीनियज से आ रहे हैं, रॉयल लीनियज से नहीं है, वो भी बड़ी संख्या में घोड़े रख सकते हैं, बड़ी संख्या में सेना रख सकते हैं। इस वजह से हुआ क्या कि इवेंचुअली जो है वो प्रिंसेस के अलावा अन्य भी ऐसी शक्तियां उभर आई जिनके पास बड़ी शक्तियां थी। तो अब प्रिंसेस को डिपेंडेंट रहना पड़ा, ठीक है, राजकुमारों को डिपेंडेंट रहना पड़ा इन दूसरी बड़ी शक्तियों पर कि ये हमें घोड़े दें। और अगर मान लीजिए कोई अगर प्रिंस है, उसके पास केवल दस हजार हैं घोड़े, राइट, और सामने दो तीन नोबल आपस में जुड़ जाते हैं, उनके पास कुल मिला के तीस हजार घोड़े हैं, मतलब तीस हजार की सेना है। तो ये बेसिकली एहसान कर रहे हैं, क्योंकि तिमूरी आइडियोलॉजी के तहत बादशाह तो कोई तिमूरी ही बनेगा, तो चाहे वो मुगल हो चाहे वो लेटर मुगल हो। लेटर मुगल्स में आप ये देखेंगे कि ऐसा नहीं हुआ कि किसी वजीर ने अपने आप को मुगल बादशाह कह लिया हो, नहीं, ये तिमूरी आइडियोलॉजी का काम है। तिमूरी आइडियोलॉजी के तहत मुगल ही मुगल बादशाह बनेगा और कोई नहीं बन सकता। जैसे कि हमने दिल्ली सुल्तानों में देखा ना कि वजीरों ने बादशाहों को हटाकर, वजीरों ने सुल्तानों को हटाकर खुद को सुल्तान बनाया है। बलबन के केस में हमने देखा। फिर बलबन ने अपनी अपना सुल्तान होने को प्रूव करने के लिए डिवाइनिटी कहा कि मैं तो जिल्ले इलाही हूँ, ठीक है, वो फिर बहाने उन्होंने दिए, वो अलग बात है, ठीक है। जिस तरह जलालुद्दीन को मारकर अलाउद्दीन खिलजी गद्दी पर बैठा, लेकिन ऐसा मुगल्स के साथ नहीं था, क्योंकि तिमूरी आइडियोलॉजी कहती है कि एक बादशाही, मतलब बादशाह की फैमिली से ही कोई बादशाह बन सकता है। तो जितने भी लेटर मुगल्स जो हैं, जागीरदारी क्राइसिस की वजह से या दुइस्पा सीस्पा वाले सिस्टम की वजह से जो नोबिलिटी है उनके पास सेना की संख्या बढ़ गई और ज्यादा हो गई एज कंपेयर टू किसी प्रिंस के मुकाबले। अब मान लीजिए तीन, अगर कोई तीन चार नोबिलिटी जुड़ जाती है, उसके पास तीस हजार घोड़े हैं, तो वो प्रिंस पर अब एहसान कर रहे हैं, अब वो प्रिंस को बनाएंगे, शासक बनाएंगे। और अगर वो प्रिंस को शासक बना रहे हैं, एहसान कर रहे हैं, दैट मीन्स बदले में वो हायर पोस्ट डिमांड करेंगे। वो कहेंगे कि हमें वजीर बनाओ, हमें दीवान बनाओ, हमें बड़ा मनसबदारी दो, हमें दीवानी लिख कर दो कि हम इस एरिया की दीवानी जो है वो कंज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। जो कि फिर इसके बाद हुआ भी, क्योंकि अगले जो शक्ति में आएंगे वो आएंगे जहांदर शाह, और जहांदर शाह खुद नहीं आए शक्ति में, जहांदर शाह को लाया गया शक्ति में जुल्फिकार खां। जुल्फिकार खां मैंने आपको बताया था कि द, औरंगजेब के समय दक्कन का एडमिनिस्ट्रेशन जुल्फिकार खां संभाल रहे थे, राइट, औरंगजेब के साथ। तो जुल्फिकार खां की मदद से जहांदार शाह जो है वो शक्ति में आते हैं और जुल्फिकार खां को वजीर बनाया जाता है। Jahandar Shah who succeeded Bahadur Shah first was weak and incompetent. Weak और इनकॉम्पिटेंट क्यों थे? क्योंकि बहुत नशा किया करते थे, right. He was controlled by nobles and ruled only for one year. एक साल रूल किया, फिर इसके बाद जहांदार शाह को शक्ति से हटा दिया गया। He came to the throne with the help of noble Zulfikar Khan, who was made the wazir. He followed a friendly policy toward. अब जहांदार शाह की पॉलिसी क्या है? जुल्फिकार खां शक्ति में लेकर आया। अब जुल्फिकार खां एक एबल, बहुत ही ज्यादा एबल जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर था, क्योंकि जुल्फिकार खां बहुत पहले से काम कर रहा था, औरंगजेब के अंडर काम किया उसने, औरंगजेब के बराबर काम किया उसने, राइट। तो जुल्फिकार खां समझता था कि क्या समस्याएं हैं। समस्या सबसे बड़ी ये थी कि रॉयल ट्रेजरी खाली हो चुकी है। पांच साल में दो बार एसेशन हुई है बैटल, मतलब एसेशन के लिए बैटल हुई है। दैट मीन्स रॉयल ट्रेजरी पर और ज्यादा प्रेशर पड़ गया, ठीक है। पांच साल में जितना कमाया था वो सब खत्म हो गया। सो दैट मीन्स अब जल्द से जल्द जो है वो रॉयल ट्रेजरी में पैसा होना चाहिए, ताकि अगर फिर से कोई बैटल, फिर से कोई रेबिलियन होता है तो उसको कुचलने के लिए अपने पास इकोनॉमी स्ट्रांग हो, ठीक है। सो, ऐसा करने के लिए क्या किया, ऐसा करने के लिए जुल्फिकार खान ने एक नया जो है वो रेवेन्यू सिस्टम, एक नया एक मतलब लैंड रेवेन्यू सिस्टम एस्टेब्लिश किया, जिसको इजारेदारी कहा गया, ठीक है। इजारेदारी के तहत उसने क्या किया, बिल्कुल बेसिक चीज है इजारेदारी, कि उसने बोली लगवाई। उसने कहा कि ये पर्टिकुलर लैंड है, इसका मेजरमेंट करवाया हमने, मान लीजिए सौ बीघे भूमि है, ठीक है। उसने बोली लगवाई कि ये सौ बीघे जमीन है, इस सौ बीघे जमीन से मुझे कौन सबसे ज्यादा रेवेन्यू निकाल कर देगा। सबने बोली लगाई, कोई कह रहा है, किसी ने कहा कि मैं हजार यूनिट निकाल दूंगा, यूनिट यूनिट मान के चलते हैं ना, किसी ने कहा कि मैं दो हजार निकाल दूंगा, किसी ने कहा कि मैं तीन हजार निकाल दूंगा, ठीक है। तो जो तीन हजार वाला था उसकी बोली सबसे ऊपर लग गई, राइट। तो वहां पर फिक्स हो गया कि तुम तीन हजार दोगे। तो इजारेदारी सिस्टम में क्या है कि जैसे ठेका होता है ना, ठीक है, टेंडर निकलता है, तो तीन हजार जो है वो ठेका, तीन हजार का जो है वो ठेका निकल गया, टेंडर निकल गया, तो तीन हजार यूनिट जो है वो उसको पहले या तो उसका एक बड़ा हिस्सा जो है वो पहले रॉयल ट्रेजरी में जमा कराना पड़ेगा। फिर उसके बाद साल या जितना भी समय फिक्स हुआ है उतने समय के लिए वो जमीन उसको पटे पर दे दी जाएगी, और फिर उसके बाद उसमें से वो जितना मर्जी निकाले, किसानों से कितना लेना है ये फिक्स नहीं है।
लेकिन रॉयल ट्रेजरी में कितना देना है ये फिक्स है, ये इजारेदारी। सो मान लीजिए तीन हजार फिक्स हुआ कि वो तीन हजार यूनिट जो है वो रॉयल ट्रेजरी में जमा कराएगा, और उस जमींदार ने या उस मनसबदार ने तीन हजार जो है वो यूनिट जमा करा दी, ठीक है। और अब उसके बाद वो जमीन से पांच हजार निकाले, सात हजार निकाले, नफा नुकसान उसका। इससे हुआ क्या, बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ गया पीजेंट्स पर। बदले में पीजेंट्स ने क्या किया, कैश क्रॉप्स उगानी शुरू कर दी। कैश क्रॉप्स यानी कि उन्होंने अफीम उगानी शुरू कर दी, उन्होंने कॉटन उगाना शुरू कर दिया, उन्होंने लिनसीड, इंडिगो वगैरह उगाना शुरू कर दिया, जिसको अंग्रेज खरीद रहे थे। इन टर्न क्या हुआ, अंग्रेजों का मुनाफा बढ़ गया और अंग्रेजों की इकोनॉमी स्ट्रांग हुई तो उनका पॉलिटिकल कंट्रोल भी बढ़ता गया। अब इससे एक शॉर्ट टर्म रेमेडी तो थी, शॉर्ट टर्म मुगल कोर्ट में पैसा तो आ गया, लेकिन मुगल कोर्ट इतनी करप्ट हो, हो चुकी थी और जुल्फिकार खां काम करना चाहता था लेकिन उसे काम नहीं करने दिया जा रहा था। पैसा तो आ गया, अब उस पैसे को इन्वेस्ट करना था, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन को स्ट्रॉन्ग करना था, मिलिट्री को दुरुस्त करना था, क्योंकि पांच साल के अंदर दो बार बैटल ऑफ असेशन हुई है, यानी कि जो काम के मिलिट्री जनरल्स हैं वो मर गए। उसके अलावा पिछले पच्चीस साल से लगातार औरंगजेब लड़ाई लड़ता जा रहा था। दैट मीन्स जो काम की सेना है ना, जो स्ट्रांग सेना है, जो एक्सपीरियंस्ड सैनिक हैं, वो लगभग खत्म हो चुके हैं। दैट मीन्स अब फिर से रिक्रूटमेंट करनी है, सैनो, सैन, सेना की ट्रेनिंग, नए घोड़े, ठीक है, दाग चेहरा वाला सिस्टम लेकर आना है। ऐसा ना हो कि प्रॉक्सियां लग रही हो घोड़े की, मतलब गिनती में तो है कि पचास हजार घोड़े हैं और पता चल रहा है बाद में सेना में केवल दस हजार ही निकल रहे हैं, ठीक है। सो सेना को डिसिप्लिन करना है, इन सब कामों पर इन्वेस्ट करना चाह रहे थे जुल्फिकार खान, लेकिन देखते हैं उनको करने दिया कि नहीं। He followed a friendly policy. अब जहांदर शाह की फ्रेंडली पॉलिसी देखते हैं, ठीक है। जुल्फिकार खां के कहने पर जहांदर शाह ने एक बहुत बेहतरीन स्टेप उठाया, जो कि था जजिया को हटाया जाए ताकि राजपूतों को कंसिलिएट किया जा सके। Towards the Rajputs, Maratha and Hindu chief chieftains in order to strengthen his own position and also to maintain stability of the empire. He abandoned the policy of Aurangzeb and adopted a liberal towards. So, Jahandar Shah की हिंदू पॉलिसी क्या है? अगेन लिबरल। कैसे? ही अबॉलिश्ड जजिया। तो औरंगजेब द्वारा लगाया गया जजिया को किस मुगल बादशाह ने हटाया है? तो जहांदर शाह ने। नाम ध्यान रखेंगे आप। Given the title of Mirza Raja Sawai. अब मिर्जा राजा सवाई जो है वो दिया गया जयसिंह को, क्योंकि जयसिंह जो है वो औरंगजेब के समय था। अब जयसिंह का सवा गुना जो है वो टाइटल मिला आमेर के शासक जयसिंह को, right, of Amer and appointed him as governor of Malwa. और आम और जयसिंह को मालवा गवर्नर बनाया। मालवा की मनसबदारी जयसिंह बड़े समय से मांग रहा था, जयसिंह को मालवा की मनसबदारी दी गई। अजीत सिंह की बात करें मारवाड़ के, तो अजीत सिंह को दिया given the title of Maharaja and appointed the governor of condition that the Mughal officials would make. अच्छा, यहां पर एक लाइन जो है वो खाई गई, गवर्नर इनको गुजरात का गवर्नर बनाया गया, ठीक है, लेकिन इस कंडीशन पर गवर्नर बनाया गया कि मुगल जो है वो अच्छा, यहाँ पर दो लाइंस और, और खाई गई हैं, ठीक है। अ, इधर एक पॉइंट ये था कि मराठों को सरदेशमुखी और चौथ दोनों दे दी गई, सरदेशमुखी और चौथ दोनों मराठों को दे दी गई, इस कंडीशन पे कि केवल मुगल ऑफिशियल्स ही सरदेशमुखी और चौथ कलेक्ट करके फिर मराठों को देंगे। मतलब मुगल डोमिनियंस में है तो ऑफिशियली मुगल डोमिनियंस ही ना, दक्षिण तक बीजापुर गोलकोंडा तक है तो ऑफिशियली मुगल डोमिनियंस, लेकिन मराठों को लिखकर दिया गया कि हाँ आप पहले सरदेशमुखी, केवल सरदेशमुखी कलेक्ट करने का दिया गया था, अब उनको चौथ भी कलेक्ट करने का दिया गया कि तुम सरदेशमुखी और चौथ दोनों कलेक्ट कर सकते हो, लेकिन आपको मुगल बादशाह, मुगल जो ऑफिसर्स हैं वो कलेक्ट करके देंगे, आप खुद नहीं कलेक्ट करेंगे, ठीक है, ताकि उसमें कोई घपला ना हो, राइट। यहाँ पर दो तीन लाइन जो है वो गायब हो गई। He pacified Churman, Jat and Chhatrasal Bundela, but continue, continue the, continue strict policy towards Sikh. सिखों की तरफ जो है वो जहांदर शाह की पॉलिसी क्या थी, सिख। तो जहांदर शाह की पॉलिसीज कंसिलिएटरी राजपूतों के लिए, मराठों के लिए, जाटों के लिए, बुंदेलों के लिए, बट सिखों के प्रति जो है वो क्या है, कंसिलिएटरी पॉलिसी नहीं है, सिखों के प्रति स्ट्रिक्ट पॉलिसी, राइट, ध्यान रखना आपको ये। अब इंपॉर्टेंट टर्म्स यहां पर देखिए क्या क्या है। चौथ, चौथ का मतलब क्या होता है, it was a tax imposed by Marathas and it was levied. चौथ आप लोगों को पता है, ठीक है, मराठा अपने आस पड़ोस की टेरिटरी से चौथ वसूल करते हैं, ठीक है, ये धमकी देकर कि या तो चौथ दे दो या तो हम खुद आकर सब कुछ लूट कर चले जाएंगे, ठीक है। सरदेशमुखी क्या है कि मराठा कह रहे हैं कि अगर आप म-, मराठा टेरिटरी में स्वशासन करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको चौथ भी देना पड़ेगा प्लस टेन परसेंट और देना पड़ेगा सरदेशमुखी, तो आप अपना खुद का शासन चला सकते हैं हमारी टेरिटरी में, ठीक है, एडिशनल टेन परसेंट ऑन चौथ। और जजिया क्या है, मैंने आपको बताया, नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन को यानी जिम्मी पॉपुलेशन को एक मुस्लिम राष्ट्र में जजिया देना पड़ता है in lieu of their protection, right. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जुल्फिकार खान की। सो जुल्फिकार खान की मैंने आपको स्टोरी सुनाई कि जुल्फिकार खान ने क्या-क्या स्टेप्स उठाए, तो उनको एक बार स्टेटमेंट्स में देख लेते हैं, right. Zulfikar Khan tried to improve the finances of the empire by checking the reckless growth of jagir and offices and forced mansabdar to maintain their official quota. अब देखिए, जागीरदारी क्राइसिस जो है वो राइज पर था। जुल्फिकार खान ने सबसे पहले जागीरदारी क्राइसिस को कंट्रोल करने की कोशिश करे और मनसबदारों को फोर्स किया कि आपको जितने जितने सैनिक मेंटेन करने को कहा गया वो कीजिए, यानी जाट और सवार का ध्यान किया उसने, ठीक है, जाट और सवार को मेंटेन करा जाए, पहली चीज। दूसरा, but he also introduce the practice of revenue farming या इजारेदारी, ठीक है, इजारेदारी या रेवेन्यू फार्मिंग उसने शुरू करवाई, whereby the government established contact with revenue farmers and middlemen who paid the government a fixed amount while they were free to collect whatever they could from the peasant. So इजारेदारी में क्या था, ऊपर जो है वो दीवान है, दीवान रख लेते हैं गवर्नर, गवर्नमेंट, राइट, और नीचे जो है वो रायत है, है ना। ये पीजेंट है, ये सरकार है, ये स्टेट है, ये पीजेंट है, और बीच में इन्होंने बिठा दिए मिडलमैन जमींदार या जागीरदार, राइट। अब मुगल बादशाह या मुगल दीवान जो है वो खुद नहीं कलेक्ट कर रहा रायत से। अगर वो खुद कलेक्ट करेगा रायत से तो बहुत खर्चा पड़ेगा, है ना, लैंड का सर्वे करवाना पड़ेगा, फिर हो सकता है कि जम, मतलब फसल निकलने का वेट किया जाए, फिर वो फसल निकलेगी, फिर उसको वो किसान बेचेगा, तब जाके कैश में पेमेंट करेगा। ये एक बहुत लंबा प्रोसीजर है और ट्रेजरी जो है वो खाली है। ट्रेजरी को तुरंत भरना है तो क्या किया, जागीरदारों और जमींदारों को लाइन अप किया, उनको बोला इस जमीन की बोली लगाओ, तुम कितना दे सकते हो हमें, जितना उनसे मतलब सो फिक्स्ड अमाउंट लिया गया जागीरदार और जमींदारों से, यानी मिडलमैन से, बट छोड़ दिया गया रायत को इनके भरोसे, और किसानों से तुम जितना मर्जी उतना निकालो। यहां पर इस पॉइंट को, इस पॉइंट को जो है वो इरफान हबीब साहब ने क्रिटिसाइज किया है कि यहां पर मुगल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो एक्सप्लॉइटरी था, वो अपना फायदा कर रहा था, केवल अपना फायदा और जमींदारों का फायदा, किसानों का कोई फायदा नहीं हो रहा था यहाँ पर, बिल्कुल नहीं हो रहा था, क्योंकि किसानों को साफ साफ लूटा गया जमींदारों द्वारा। Not just Muslim but Hindu population, Hindu जमींदारों ने भी दबा कर लूटा है किसानों को। क्यों? क्योंकि खुली छूट मिल गई थी, जितना मर्जी टैक्स तुम्हें मतलब एग्जैक्ट करना है, जितना मर्जी टैक्स रियलाइज करना है किसानों से करो, बस हमें साल का इतना दे दो। अब यही सेम काम जो है इसी सेम इजारेदारी सिस्टम को थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करके परमानेंट सेटलमेंट के रूप में हमें अंग्रेजों में देखी, क्योंकि वहां पर भी तीन हो गया ना, नीचे रायत होगा, बीच में जमींदार होगा और ऊपर स्टेट होगा, मतलब ऊपर अंग्रेज होंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर फिक्स होगा कि किसानों से कितना लिया जाना है वो भी फिक्स है, जमींदार को स्टेट को कितना देना है वो भी फिक्स है। लेकिन एक्सप्लॉइट, यहां पर एक्सप्लॉइटेशन क्यों है? यहां पर एक्सप्लॉइटेशन इसलिए है क्योंकि दस में से नौ हिस्से तो दे ही देने पड़ रहे हैं, राइट। लेकिन किसानों, यहां पर जमींदारों का भी एक्सप्लॉइटेशन है। इजारेदारी सिस्टम में जो मिडल मैन है वो ठीक ठाक कमा रहा है, राइट, लेकिन जो परमानेंट सेटलमेंट है उसमें मिडल मैन ठीक ठाक नहीं कमा पा रहा। मिडल मैन यानी कि जो जमींदार है उसको भी पीसना पड़ रहा है, और किसानों की तो हालत मत पूछो, किसानों की तो भुखमरी, मतलब उनको ये लगा लीजिए कि ऐसी भुखमरी कि तीन तीन चार चार दिन में एक एक बार खाना खाने को मिल रहा है, ऐसी हालत। The revenue farmers were allotted contracts based on highest bid. Highest bid के बेस पर कॉन्ट्रैक्ट मिल रहे हैं, यानी बोलियां लग रही हैं। ध्यान रखिएगा आप, ये इंपॉर्टेंट है आपका इजारेदारी सिस्टम, ठीक है। जैसे हम, मैंने आप पहले आपको बोला था ना कि इक्तेदारी सिस्टम वर्सेस मनसबदारी सिस्टम जो है वो कंपैरिजन आएगा, ठीक है, ये हमारा ऑप्शनल के लिए सवाल बनता है। सिमिलरली इजारेदारी और परमानेंट सेटलमेंट, रायतवाड़ी सिस्टम, इन सब में कन्वी-, अ, क्या बोलते हैं, कंपैरिजन बन सकता है, और ये जीएस का सवाल बन सकता है, तो जीएस वन का है, तो यहां पर हमें खासा ध्यान देना है इस पर, राइट। नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं फारूक सियार की।
Farrukh Siyar ascended the throne with the help of Sayyid brothers who were popularly called the king makers. अब फारूक सियार आए 1712 से 1713 तक जहांदार शाह शासन में रहे। फिर फारूक सियार ने बहुत प्यार से बोला जहांदार शाह को शक्ति से उतर जाओ, ठीक है। क्यों उतर जाओ? क्योंकि पीछे देखो कौन खड़े हैं, पीछे खड़े हैं सैयद ब्रदर्स। सैयद ब्रदर्स को किंग मेकर्स इसलिए कहा गया क्योंकि अपनी मर्जी से उन्होंने एक के बाद एक जो है वो मुगल बादशाहों को शक्ति पर बिठाया। और यहां पर, यहां पर पूरे हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ी घटना घटी जो पिछले 200-250 सालों से नहीं हो रही थी, नहीं हुई थी, किसी ने सोचा नहीं था हो जाएगी। वो था मुगल बादशाह का कत्ल कर दिया गया। मुगल बादशाह की गिरबान तक हाथ पहुंचाने की औकात पिछले 200 सालों तक किसी की नहीं थी। मुगल बादशाह का कत्ल कर दिया गया, ठीक है, बहुत बड़ी बात हो गई। और मतलब समझ रहे हैं, यहां से मुगल, यहां से जो है वो क्लियर हो गया कि मुगल एम्पायर अब रही नहीं, वो बात रही नहीं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। He was controlled by Sayyid brothers who were the real authority behind Mughal power. When he tried to free himself from their control, he was killed by them. ये देखिए, मुगल बादशाह को ही मार दिया गया। सो फारूक सियार को जब मारा तो पूरे एम्पायर में जो है वो मतलब सनसनी सी फैल गई कि मुगल बादशाह का कत्ल हो गया। तो फिर अगर मुगल बादशाह को मारा जा सकता है तो कोई भी सेफ नहीं है फिर, ठीक है। इससे ये मैसेज गया। It was during his reign Banda Bahadur the Sikh chief was captured and killed, right? So 1716, 1516 में बंदा बहादुर को कैप्चर करके मारा गया किसके रेन में? फारूक सियार के। पहला पॉइंट ध्यान रखेंगे। Next, however the struggle for power between the emperor and the Sayyid brothers increased and the efforts of the emperor to overthrow the brothers failed repeatedly. ठीक है, अब सैयद ब्रदर्स की मदद से बैठे वो शक्ति में फारूक सियार। फारूक सियार को आप ये नहीं कह सकते कि फारूक सियार जो है वो बहुत कॉम्पिटेंट रूलर था। ही वाज इनकॉम्पिटेंट, लेकिन वो कोशिश कर रहा था कि वो रीअसर्ट करे, मतलब कॉम्पिटेंट बन जाए। लेकिन सैयद ब्रदर्स वर कॉम्पिटेंट, वो काफी अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में कामयाब थे, ठीक है। Finally Farrukh Siyar was deposed and killed in 1719। Farrukh Siyar को मार दिया गया फाइनली। नेक्स्ट देखते हैं मोहम्मद शाह। बीच में रफीउद दरात, रफीउद, रफीउद मतलब दौला वगैरह ये जो है वो कुछ बीच में एक शासक भी और आएंगे, छोटे बच्चे थे बेचारे, राइट, उनको मैं आगे करवाता हूं आपको, राइट। मोहम्मद शाह अगला मुगल शासक आता है मोहम्मद शाह, जो कि लंबे समय तक शासन में रहा, 1719 से 1748 तक का शासन रहा मोहम्मद शाह का। लेकिन मोहम्मद शाह जो है वो रंगीला था, इसको कहा गया है रंगीला। फारूक सियार को कहा गया है कायर, कावर्ड, राइट।
Muhammad Shah had a long reign and Mughal rule was still held in high esteem by the people. Mohammad Shah के समय तक भी मुगल शासन की थोड़ी आबो हवा मतलब थी, थोड़ा सा उनका भी नाम चलता था। लेकिन मोहम्मद शाह के समय ना एक बहुत बुरा काम हुआ। नादिर शाह आया। नादिर शाह ने दिल्ली को जो लूटा है, अफगान शासक नादिर शाह लाहौर लूटता हुआ वो दिल्ली को उसने जो लूटा है, और एक कहानी है, इसकी क्रेडिबिलिटी पर मैं पूरा श्योर नहीं हूं कि मोहम्मद शाह को गधे पर उल्टा बिठाकर घुमाया गया दिल्ली में, ठीक है। लेकिन मुझे नहीं लगता वैसे ये किया जाता है, मतलब ऐसा जो है वो सेंट्रल एशिया में और मिड वेस्टर्न एशिया में जो है वो ये प्रैक्टिस थी कि हारे हुए शासक को गधे पर उल्टा बिठाया, काला मुंह करके शहर में घुमाया जाता था। लेकिन ऐसा मैंने कहीं एक आधे सोर्स में पढ़ा है, but I am not sure कि सच थिंग हैपेंड। लेकिन उसके अलावा जितना ह्यूमिलिएशन किया जा सकता था मुगल बादशाह का, किया गया नादिर शाह द्वारा, right. But Muhammad Shah was not a good ruler, he was pleasure loving और बहुत भोग विलासी थे। मतलब इतने आप यकीन नहीं करेंगे, एक मुगल बादशाह दीवाने आम में उसके वजीर निजामुल मुल्क, उसके वजीर जो हैं वो मतलब पूरी शिद्दत से एम्पायर को जोड़कर रखने का काम कर रहे हैं, और वो दीवाने आम में मतलब जहां पर वजीर और अन्य नोबल्स बैठे हैं, बिल्कुल नग्न नंगी हालत में, नग्न स्थिति में, बिल्कुल न्यूड जो है वो आ जाते हैं, ठीक है। और उनके अलावा और भी जो आदमी औरत उनके साथ जो है वो पूरे मतलब नंगी हालत में कोर्ट में आ जा रहे हैं और नाच गाना कर रहे हैं, ठीक है। औरतों के कपड़े पहनकर वो पूरे महल में घूम रहे हैं और कत्थक कर रहे हैं पंद्रह पंद्रह घंटे, मतलब समझ रहे हैं, बहुत बुरी हालत, नशे में चूर। और मतलब ऐसी पर्सनैलिटीज उनके अंदर, और ऐसी हो सकता है कि पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स हो उन्हें कुछ, राइट। सो लड़कियों के अटायर में घूमना, मतलब क्रॉस ड्रेसिंग करना और मतलब भोग विलास में पड़े रहना, और बहुत बुरी हालत उनकी, ठीक है। इसीलिए उनको रंगीला कहा गया, रंगीला Mughal. He was pleasure loving ruler and loose morals, therefore called Muhammad Shah Rangila. After the fall of Sayyid brothers, Muhammad Amin Khan was his first brother, right? So Sayyid brothers को मारा गया, ठीक है, उनको धोखाधड़ी से दोनों सैयद ब्रदर्स को एक एक करके मार दिया गया। आगे बताता हूं कैसे मारा गया उन्हें। उसके बाद आए अमीन खान। अब अमीन खान काम करने की कोशिश कर रहे थे, अमीन खान को भी कोर्ट पॉलिटिक्स खा गई। अमीन खान के बाद आते हैं फिर निजामुल मुल्क यानी कि असफ जाह। असफ जाह पहले 1719 से 22 रहे वो दीवान, ठीक है, और 1722 में बने वो वजीर। 1722 से 1724 तक रहे वो वजीर।
और दो साल में भाई ने कान को हाथ लगा दिए कि भाई मेरे से नहीं हो रहा है, तुम चला लो दिल्ली को। और निजाम उल मुल्क ने अपना सपोर्टर्स को बटोरा, अपना बोरिया बिस्तरा बटोरा और हैदराबाद आ गए और वहां पर उन्होंने असफ जाही शुरू कर दी, एक अलग डायनेस्टी एस्टेब्लिश कर दी, ठीक है। दो साल में मोहम्मद शाह ने उस आदमी को काम नहीं करने दिया, जबकि बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटेंट वजीर था वो। मतलब आप ये कह लीजिए कि मुगल एम्पायर को बचा सकने वाले ना कुछ एक ऐसे व्यक्ति थे जो बचा सकते थे, उसमें से एक बहुत बड़ी शक्ति थी असफ जाह जो बचा सकता था मुगल एम्पायर को, ठीक है। और उस समय चांसेस भी थे, मुगल एम्पायर बच भी सकता था क्योंकि अभी नाम भी था सत्रह सौ मतलब सेवनटीन ट्वेंटीज वाले डेकेड में। लेकिन रंगीला इतना रंगीला था और आज जो कोर्ट मतलब जो मुगल कोर्ट थी वो इतनी बटी हुई थी, रंगीले के कान इतने भर दिए सबने, इतना जहर भर दिया निजाम उल मुल्क के खिलाफ कि निजाम उल मुल्क ने फिर दुखी होकर कोर्ट छोड़ दिया और वो चला गया हैदराबाद, ठीक है। Was appointed the Wazir in 1722, but Nizam gave up his office in 1724 and proceeded to south as he got disgusted with the inability and fickle mindedness of the empire. ठीक है, क्योंकि निजाम उल मुल्क जो काम करता है, जो अच्छे ऑर्डिनेंसेस निकालता या जो भी मतलब कानून बनाने की कोशिश करता, अंतिम फैसला तो बादशाह का ही होता है, बादशाह उसको बदल देता, ठीक है। Nadir Shah invaded India in 1738-39 and inflicted a heavy damage to Mughal Empire. Delhi आकर नादिर शाह जब तख्तो तौस ही उठाकर ले जाए, मतलब मान लीजिए आपके घर में आकर कोई आपके बेडरूम में घुस के आपके बेड को ही उठाकर ले जाए, ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कितनी गहरी जो है वो चोट पहुंचाई उसने। और दिल्ली को लूटा, दिल्ली के लोगों को मारा, मार्केट्स खराब कर दी, समझ रहे हैं। अब जब नादिर शाह आ रहा होगा ना तो जनता को पता लग गया होगा कि नादिर शाह आ रहा है, भाग जाओ, दिल्ली छोड़ के भाग जाओ। तो लोग दिल्ली छोड़कर भाग जाते हैं, भागकर कहाँ जाएंगे? नादिर शाह के आने पर जब लोग दिल्ली छोड़कर भागेंगे तो दिल्ली छोड़कर वो अजमेर जाएंगे, आगरा जाएंगे, कानपुर जाएंगे, लखनऊ जाएंगे, बड़े बड़े शहरों पर जाएंगे। और इसी वजह से ना लखनऊ जैसे शहरों में कल्चर डेवलप हुआ है। क्यों? क्योंकि लखनऊ तक आक्रमण पहुंचता नहीं है, और दिल्ली के बाद अवध की कैपिटल है लखनऊ, और अवध के जो सुल्तानी, अवध के जो गवर्नर्स हैं या अवध के जो नवाब हैं, उनके पास औकात है पेट्रोनाइज करने की, उनके पास क्योंकि इकोनॉमी उनकी स्ट्रांग है। तो जब भी दिल्ली उजड़ती है तो अवध जैसे राज्यों की चांदी हो जाती है, क्योंकि जितना भी ट्रेड है वो उनके पास आ जाता है, ठीक है। और वही हुआ भी, नादिर शाह जब आया तो दिल्ली के जितने मर्चेंट्स हैं वो दिल्ली छोड़कर चले गए, ठीक है, दुखी हो गए नादिर शाह ने। और लेकिन फिर भी आस पड़ोस के गांवों को लूटा गया, मारा गया लोगों को, बहुत बुरी हालत की गई, ठीक है। अहमद शाह आते हैं अगले, अगले मुगल बादशाह 1748 से 54 अहमद शाह। अहमद शाह जब शक्ति में आए, अहमद शाह भी उसी तरह थे, इनकॉम्पिटेंट थे, नशे पत्ते में धुत रहा करते थे। अहमद शाह को भी समझ नहीं आएगा कि क्या, कि क्या करना है, ठीक है। There were bitter struggles among the power hungry nobles, Turani and Irani factions after the death of Emperor Muhammad Shah in 1748, ठीक है।
अब ये तुरानी ईरानी कौन है? तुर्की और फारसी, है ना। सो तुर्की और फारसियों में, तुरानी और ईरानियों में जबरदस्त लड़ाई थी कि कौन बैठेगा शक्ति में, किसकी मदद से, मतलब तुरानियों का, तुरानियों के सपोर्ट से मुगल बादशाह बैठेगा या ईरानियों के सपोर्ट से मुगल बादशाह बैठेगा? बैठेगा मुगल बादशाह, बैठेगा कोई तिमूरी, ठीक है। वो तिमूरिड आइडियोलॉजी है, वो तिमूरिड थ्योरी ऑफ किंगशिप है कि बैठेगा तो कोई तिमूरी, कोई और नहीं बैठ सकता शक्ति में, लेकिन कौन बिठाएगा उसे? Ahmad Shah ascended the throne but was unable to cope up with the disintegrating forces. Next आते हैं फिर आलमगीर सेकंड, 1754 से 59। अब Alamgir second came to throne after the dethronement of Ahmad Shah. Ahmad Shah को शक्ति से उतारा गया और आलमगीर सेकंड को शक्ति से बिठाया गया। हम इनकी डेप्थ में ऑप्शनल में जाएंगे कि कौन किसका बेटा था, कौन किसकी कौन माता थी और उसकी माता भी जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन में हस्तक्षेप कर रही थी। इतना डीप में ऑप्शनल लेवल पर है, प्री में नहीं पूछेगा आपसे कोई, ठीक है। The military and financial position of empire during this period became worst. Alamgir second was murdered. Again एक और मुगल बादशाह को मर्डर कर दिया गया 1759, आलमगीर सेकंड, राइट। उसके बाद आते हैं फिर शाहजहां थर्ड, 1759 से 60। ये कठपुतली है बिल्कुल। He was placed on throne by Imad ul Mulk but was deposed by Marathas who captured Delhi in 1760. 1760 में शाहजहां थर्ड को हटा गया शक्ति, हटाया गया शक्ति से, क्योंकि मराठास ने 1760 तक शाह, जो दिल्ली वाला एरिया है, सिंधियाज और होलकर्स ने दिल्ली को कंट्रोल में कर लिया। उसके बाद आते हैं फिर शाह आलम सेकंड, जो कि लगभग मतलब आप कह सकते हैं कि काफी लंबे समय तक शासन किया उन्होंने, लेकिन नाम भर का शासन था, एम्पायर बचा नहीं था उनके पास शासन करने के लिए, ठीक है। शाह आलम सेकंड वाज, कह सकते हैं कि कुछ हद तक कॉम्पिटेंट रूलर है, लेकिन नाजिम शाह खुद का ही उनका वजीर उनकी जान के पीछे पड़ा हुआ था। तो शाह आलम सेकंड बन तो गए बादशाह, लेकिन दिल्ली में बैठ नहीं सके, लाल किले में बैठ नहीं सकते थे वो, तो वो बैठे रहते थे अवध, लखनऊ में। Shah Alam second ascended the throne in 1759 but spent his initial years after as an emperor roaming from place to place, for he lived in mortal fear of his own vizier. तो ध्यान रखेंगे कौन सा ऐसा बादशाह था जो दिल्ली नहीं बैठ पा रहा था, उसको एक जगह से दूसरी जगह भटकना पड़ रहा था, तो वो है शाह आलम सेकंड, क्योंकि उसका खुद का वजीर उसकी जान के पीछे पड़ा हुआ था। He was a man of ability and courage. So कुछ जो है वो, अब जैसे मैंने बोला ना कि निजामुल मुल्क चला सकता था, कुछ कर सकता था, उसी तरह शाह आलम सेकंड भी आप कह सकते हैं कि कुछ हद तक कॉम्पिटेंट रूलर था, ये भी कुछ काम कर सकता था, लेकिन empire was now beyond redemption. हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि मराठों ने दिल्ली को कंट्रोल कर लिया था, ठीक है, राजपूतों ने अपने आप को अलग कर लिया, राजपूत तब से ही अलग हैं, ठीक है। एक बार दीवानी दे दी गई ना, सॉरी नॉट दीवानी, लेकिन अगर एक बार मनसबदारी प्रोवाइड कर दी गई मालवा और गुजरात की, राजपूतों को अच्छी रैंक्स दे दिए गए, राजपूत तब से अलग हो गए।
उसके बाद सिखों ने अपना जो है वो अलग डोमिनियन कार्व आउट करना शुरू कर दिया है। ऊपर ऊपर मराठे जो नीचे मतलब मराठे जो है वो अलग स्ट्रांग शक्ति बन गए हैं। बंगाल जो है वो अपने आप को अलग कर चुका है, राइट। लेकिन देखिए, चाहे वो बंगाल हो, वो अवध हो, वो हैदराबाद हो, वो राजपूताना हो, मालवा हो, मालवा बुंदेल बुंदेलखंड तो अलग हो गया, राइट। राजपूताना, मालवा, निजाम मतलब हैदराबाद, अवध है, ठीक है, बंगाल, बिहार है, और इधर पंजाब है, पंजाब के कुछ रीजन है, और बीच में दिल्ली आगरा है। इन सबने बैनर जो है वो मुगल ही लगा हुआ है, मतलब झंडा जो है वो अंत में इंपीरियल सील जो है वो मुगल्स की ही लगेगी, ठीक है। यानी कि उन्होंने इंपीरियल सील मुगल्स की रखी, क्यों रखी हुई है ऐसे, राइट? कारण ये है क्योंकि जो ग्लोबल ट्रेड है ना वो मुगल्स के नाम पर बेटर हो रहा है, क्योंकि पिछले 200 सालों से मुगल्स का मतलब है, मुगल अगर कोई चीज मुगल्स के मतलब मार्केट से जा रही है ना, मतलब उसकी प्योरिटी पर भरोसा किया जा सकता है, उसकी क्वालिटी पर भरोसा किया जा सकता है। तो एक ब्रांड नेम है मुगल्स का कि अगर ये मुगल का माल है तो अच्छा ही होगा, ठीक है। तो वो ब्रांड नेम को लेकर रखा हुआ है सबने, लेकिन ऑटोनॉमी फैल चुकी है, राइट। अब ये देखिए, राजपूत जो है वो अलग हो गए हैं, मराठा कॉन्फेडरेसी अलग हो गई है, जाट अलग हो गए, दिल्ली केवल यहाँ रह गया। देखिए मुगल टेरिटरी केवल दिल्ली के आसपास रह गई, अवध अलग हो गया, बंगाल अलग हो गया, नीचे यहाँ पर जो है ये मराठा है, इतना एरिया देख रहे हैं आप, इतना एरिया ये मराठों का है, ठीक है। ये एरिया मैसूर का, इतना त्रावणकोर, इस साइड कर्नाटक, ठीक है, ये सरकार, इतना एरिया बंगाल, ये एरिया अवध के कंट्रोल में, ये राजपूतों ने इतना अलग कर रखा है, और इत, ये वाला एरिया, ये सारा एरिया जो है वो अफगानिस्तान के कंट्रोल में। तो मुगल केवल यहाँ रह गए इतने से एरिया में, लेकिन अभी भी राजपूतों ने, अवध ने, बंगाल ने, इन्होंने मुगल बैनर पहना हुआ है, निजाम ने मुगल बैनर पहन रखा है। क्यों? क्योंकि ट्रेड के लिए अच्छा है, राइट। In 1764 he joined Mir Qasim of, अब शाह आलम सेकंड की बात कर रहे हैं, शाह आलम सेकंड ने मीर कासिम और शुजाउद्दौला का साथ दिया 1764 बक्सर की लड़ाई में। He joined Mir Qasim of Bengal and Shuja-ud-Daula of Awadh against the British, defeated at the hands of British Shah Alam. अब 1764 ब्रिटिशर से हार गए 1765 ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद में। देख रहे हैं आप, इसीलिए कह रहा हूं कि मुगल बादशाह के अंडर हैं, क्योंकि बैनर बिहार, बंगाल और उड़ीसा का बैनर तो मुगल बादशाह बादशाह के अंडर में है ना, तो यहाँ की दीवानी जब लिखवाई गई तो मुगल बादशाह से लिखवाई गई, ये नहीं कि बंगाल के नवाब से लिखाई गई, यहाँ की दीवानी मुगल बादशाह ने लिख कर दी है, समझ रहे हैं आप। तो ये बेसिकली मुगल बादशाह की ही टेरिटरी थी, लेकिन इसके प्रोविंशियल गवर्नर्स ने अपने आप को ऑटोनोमस घोषित कर दिया था, राइट।
सो, उसके बाद Shah Alam lived as prisoners of East India Company for several years in Allahabad 1765 से 1772। 1772 में फिर मराठे जो हैं वो शाह आलम सेकंड को दिल्ली ले गए, right. He left the British shelter in 1772 and returned to Delhi under the protective arm of Marathas. ध्यान रखेंगे। However, the Britishers occupied Delhi. अब ब्रिटिशर्स ने दिल्ली कब फाइनली 1803 में ली है शाह आलम सेकंड से, ठीक है। एंड और 1803 में लाल किले में दिल्ली मुगल झंडा उतरा है और अंग्रेजों का झंडा लगा है 1803 में जाकर, ठीक है। And from, from that till year 1857 the Mughal Empire served just as political front for British. उसके बाद तो फिर लाल किला था बस मुगल्स के कंट्रोल में, और कुछ नहीं। वो भी उनको पेंशन पर चलाने को दे रखा था कि तुम चलाओ, right. After the death of Shah Alam second, his son succeeded as Akbar Shah second. After the death of Akbar Shah second, Bahadur Shah second, अब ये बहादुर शाह दूसरे आते हैं अकबर शाह के बाद, became the emperor who took part in the revolt of 1857। Revolt में पार्ट लेने की वजह से उनको रंगून भेज दिया गया था, right. He was later deported to Rangoon where he died in 1862। Thus Mughal dynasty खत्म। समझा मुगल डायनेस्टी की कहानी किस तरह डिसइंटीग्रेट हुआ? बहादुर शाह पहला, फिर उसके बाद जहांदर शाह, फारूक सियार, मोहम्मद शाह, ये इंपॉर्टेंट शासक। फिर मोहम्मद शाह के जाने के बाद कुछ दो तीन जो हैं वो आए, अहमद शाह वगैरह, वो काम के नहीं निकले। फिर उसके बाद शाह आलम सेकंड के टाइम जो है वो बक्सर का युद्ध उसने लड़ा है। फिर उसके बाद लास्ट में बहादुर शाह जफर ने, बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह सेकंड ने 1857 की क्रांति को नॉमिनली लीड किया है, जिसकी वजह से उसको रंगून भेजा गया और वहां पर उसकी फिर 1862 में मृत्यु हो गई और उसको दफनाने की जमीन तक अवेलेबल नहीं थी। तो मुगल बादशाह को दो गज, दो गज दफनाने की जमीन नहीं मिली थी अंत में, और एक समय में लगभग पूरा हिंदुस्तान उनके कंट्रोल में था, राइट। सो मुगल्स का डिक्लाइन बहुत रैपिड है, क्यों है, राइट? मुगल्स का डिक्लाइन रैपिड है, क्यों है? ये हमारा वैसे तो ऑप्शनल का सवाल है, बहुत डिटेल में हमें ऑप्शनल में पढ़ना है इसे। मुगल डिक्लाइन के पीछे छुपी हुई बहुत इंटीग्रेट जो बारीकियां हैं वो ऑप्शनल में जाकर समझेंगे, लेकिन आई होप आपको बेसिक आइडिया लग गया होगा। शुरुआत हमें, शुरुआत हमें जहांगीर के समय, या इस तरह कहा जाए कि शाहजहां के समय, जहांगीर ने जो दुइस्पा सीस्पा सिस्टम शुरू किया ना, वहां से हमें शुरुआत होती हुई नजर आएगी। शाहजहां जो एक्स्ट्रा वगैंस खर्चा करेगा और जब सैलरी देने की बारी आएगी तो जागीरें बांट देगा, उधर से जागीरदारी क्राइसिस शुरू होता नजर आएगा। फिर उसके बाद औरंगजेब की राजपूत पॉलिसी, हिंदू पॉलिसी और दक्कन पॉलिसी की वजह से जो समस्याएं शाहजहां से ट्रांसफर हुई औरंगजेब की तरफ, वो समस्याएं केवल एम्पलीफाई होंगी। और फिर औरंगजेब जब इतना बड़ा एम्पायर घेर लेगा लेकिन उसको चलाने के लिए उसके पास पैसा नहीं होगा और मर जाएगा फिर वो, तो फिर उसके सक्सेसर्स जो हैं फिर वो उलझे रह जाएंगे, इतने बड़े एम्पायर को हम हैंडल करें कैसे। जिस तरह मोहम्मद बिन तुगलक ने पूरा एम्पायर, मतलब एम्पायर को एक्सपेंड तो कर दिया था लेकिन उसको कंसोलिडेटेड रखने की क्षमता नहीं थी, और फिर उसके मोहम्मद बिन तुगलक के जाने के बाद फिरोज शाह तुगलक ने बचे हुए एम्पायर को केवल कंसोलिडेट करने का काम किया था। अगर कोई मुगल बादशाह ऐसा निकलता कि बचे हुए एम्पायर को कंसोलिडेट ही कर लो, राइट। सो हम ऑप्शनल लेवल पर जब हम जाएंगे ना, तो हम डिक्लाइन ऑफ या मोहम्मद बिन तुगलक की समस्याएं और औरंगजेब की समस्याएं और मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज शाह तुगलक की समस्याएं और लेटर मुगल्स की समस्याओं को जो है वो कंपेयर करते हुए नजर आएंगे हम। और यहां पर इस कंपैरिजन में सवाल बनेगा कि फिरोज शाह तुगलक ने कैसे कंसोलिडेट कर कर रख लिया है ना, कैसे कंसोलिडेटेड रहा इतने लंबे समय तक, और जबकि लेटर मुगल्स के समय जो है वो सब कुछ बिखर गया। क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलैरिटीज थी, राइट। तो खैर वो हमारा ऑप्शनल का सवाल है, तो यहां पर आपको इन छोटे-छोटे पॉइंट्स को ध्यान रखना है अगर आप इतिहास ऑप्शनल आगे मेरे साथ पढ़ने जाएंगे तो, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। ये मुगल एम्पायर है, तो ये, ये तो मैप हम पहले कई बार देख चुके हैं, ये अकबर के समय का मुगल एम्पायर है, देख रहे हैं आप, अहमदनगर के ऊपर तक कंट्रोल में किया। अब देखते हैं, फॉर्मली देखते हैं कि cause of decline of Mughals क्या है। अभी तक हमने लेटर मुगल्स को देखा कि लेटर मुगल्स कौन-कौन है, राइट, लेटर मुगल्स की लिस्ट देखी और किसके समय में का क्या इंपॉर्टेंट इवेंट है वो हमने समझा। अब कॉजेज ऑफ डिक्लाइन देखते हैं कि वो लेटर मुगल जो है वो मुगल एम्पायर को संभाल क्यों नहीं सके। There were many factors at work behind the decline of Mughal Empire. Some of them these are, right? सबसे पहला है डिस्पोटिक रूल। एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था, डिस्पोटिक था। The Mughal government was a, was a centralized despot, despotism whose stability depended upon the personality and character of monarch. सबसे पहली चीज, मुगल एम्पायर स्टेबल तभी रहेगा क्योंकि डिस्पोटिक रूल है, सेंट्रलाइज्ड है, और सेंट्रलाइज्ड जब अथॉरिटी होती है और, और सेंट्रलाइज्ड मोनार्की में जो शाह है या जो किंग है उसके कंट्रोल में होता है सब कुछ। सो, अगर एम्परर शाह या किंग काबिल नहीं होगा तो एम्पायर नहीं चल सकता, right. Thus, the, thus as Aurangzeb's successors from Bahadur Shah first to Bahadur Shah second were mostly worthless, the affair of government went into the hands of unscrupulous nobles, right? So Bahadur Shah पहले से लेकर बहादुर शाह सेकंड तक कोई भी ऐसा हमें मुगल बादशाह नहीं नजर आया जिसने कमांड अपने हाथ में ली, क्योंकि मुगल एम्पायर चलता है, मुगल एम्पायर जो है वो स्ट्रांग हो सकता है अगर मुगल बादशाह स्ट्रांग होगा। और मुगल बादशाह तब स्ट्रांग होगा जब उसके पास मिलिट्री स्ट्रांग होगी। और मुगल बादशाह कब बनता है? मुगल बादशाह बनता है जब वो अपने भाइयों से लड़कर शक्ति में पहुंचेगा। और वो भाइयों से लड़ कैसे लेगा? और भाइयों से लड़कर अगर वो शक्ति में पहुंचेगा तो खुद अपने दम पर कैसे पहुंचेगा? जब उसके नोबल्स के पास कुल मिला, जब उसके नोबल्स अगर आपस में जुड़ जाएं तो उनकी सेनाएं जो हैं वो प्रिंस की सेनाएं से बड़ी हो जाती हैं। समझ रहे हैं आप? सो दुइस्पा सीस्पा सिस्टम की वजह से नोबिलिटी के पास सेना की संख्या बढ़ गई थी एज कंपेयर टू प्रिंसेस। तो मैंने बोला ना कि मान लीजिए अगर प्रिंस के पास दस हजार की सेना है तो नोबिलिटी सामने से चालीस हजार की सेना लेकर बैठी हुई है। तो अब इस प्रिंस को नोबिलिटी पर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है बादशाह बनने के लिए, ठीक है। तो खैर कई सारे कारण हैं, लेकिन पहला तो यह है कि पर्सनैलिटी भी नहीं थी शासकों की, ठीक है। Next is the nobles became king makers and continuous court factions destabilize the administration. So king making का सिस्टम, सैयद ब्रदर्स को किंग मेकर कहा गया, जुल्फिकार खान ने फारूक क्या बोलते हैं जहांदर शाह को शक्ति में बिठाया। उसके बाद ये जो हैं सैयद ब्रदर्स हैं, इन्होंने फारूक सियार को शक्ति में बिठाया। निजामुल मुल्क की मदद से मोहम्मद शाह शक्ति में आया। नेक्स्ट चीज आएगी डीजेनरेशन ऑफ आर्मी। आर्मी खत्म हो चुकी थी क्योंकि औरंगजेब 25 साल से लड़ रहा था, फिर बहादुर शाह जफर लड़ झगड़ कर आया शक्ति में, फिर जहांदर शाह लड़ झगड़ कर आया, फिर उसके बाद फारूक सियार लड़ झगड़ कर आया, फारूक सियार के बाद मोहम्मद शाह लड़ झगड़ कर आया। तो मुगल सेनाएं आपस में ही लड़ रही हैं, ठीक है, पिछले 20-30 साल से, 25-30 साल से। और जो मुगल सेना आपस में लड़ रही है, इससे होता क्या है, जो काब, काबिल सैनिक हैं, जो मिलिट्री जनरल्स हैं, वो खत्म हो रहे हैं। तो सेना जो है वो धीरे धीरे कमजोर होती जा रही है। यानी कि अब आप रिक्रूट कर सकते हैं सैनिक, लेकिन वो ट्रेंड सोल्जर्स नहीं होंगे, right. Due to the mansabdari system there was no bond of clone closeness between the emperor and individual soldiers. एक तो ये देखिए, मनसबदारी सिस्टम की वजह से, मनसबदारी सिस्टम में जो फ्लॉज पैदा हुए उस वजह से मुगल आर्मी जो है वो कमजोर हुई है। ध्यान रखिएगा, मुगल आर्मी की स्ट्रेंथ जो है वो मनसबदारी सिस्टम नहीं था। मनसबदारी सिस्टम मुगल सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की स्ट्रेंथ था। मनसबदारी सिस्टम की वजह से मुगल आर्मी कमजोर हो गई थी। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला ना कि एक मनसबदार मुगल सेना की मतलब मनसबदार अपने अंडर सैनिकों की सैलरी दिया करता था। सो दैट मीन्स जो सोल्जर्स हैं, ठीक है, इनकी लॉयल्टी इनके मनसबदारों के लिए हुआ करती थी। और अगर आप मनसबदार को जागीर दे देंगे, जमीन बांट देंगे, तो अब इस जमीन से निकला हुआ जितना भी रेवेन्यू है, उस रेवेन्यू से ये सेना को सैलरी भी देगा, अपनी सैलरी भी निकालेगा। तो अब इसके पास एक ऐसी सेना भी है जो इस मनसबदार के लिए लॉयल भी है और इसके पास जमीन भी है। दैट मीन्स ये अपने आप को इंडिपेंडेंट कर सकता है।
राइट। सो मनसबदारी सिस्टम जो कि एक अच्छा कुशल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, मतलब समझ रहे हैं, वो तो अकबर की वजह से टिका हुआ था क्योंकि अकबर मजबूत था। देख रहे हैं आप, मुगल एम्पायर कमजोर इसलिए हो रहा है क्योंकि शासक मजबूत होना चाहिए, समझ रहे हैं। एक साइड किंग और उसके द्वारा एस्टेब्लिश किया हुआ एडमिनिस्ट्रेशन दोनों तभी साथ में चलेगा जब एडमिनिस्ट्रेशन तो मजबूत है। मनसबदारी सिस्टम जो है वो एफिशिएंट है, लेकिन वो तभी एफिशिएंट है जब किंग मजबूत हो। अगर किंग मजबूत नहीं है तो मनसबदारी सिस्टम डिजास्ट्रस है बहुत ज्यादा। क्यों? क्योंकि मनसबदारी system tend to, uh, become feudal system. क्यों? क्योंकि मनसबदार को अगर आप सैलरी नहीं देंगे तो जागीर देनी पड़ेगी, जागीर देंगे तो मनसबदार के पास लॉयल सोल्जर्स और खुद की जमीन, अपने आप को आजाद कर लेगा वो, ठीक है। सो इस वजह से एक तो डिजेनरेशन हुआ आर्मी का। The loyalty of soldiers was was to the mansabdars and not the emperor, पहला पॉइंट, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। As the later Mughal emperor were weak, the powerful nobles began to convert the assignments which they held for maintaining troops into hereditary possessions. यही तो मैं बोल रहा हूं, जो जमीनें मनसबदार को दी गई वो हेरिडिटरी बना ली उन्होंने। और जब मुगल बादशाह ने पूछा कि भैया हेरिडिटरी क्यों बना ली, तो उन्होंने कहा कि छुड़वा कर दिखा दो, कब्जा कर लिया हमने। और मुगल बादशाह के, मुगल बादशाह का दम नहीं था कि वो छुड़वा कर दिखा दे, तो उसने कहा था कोई बात नहीं, हमें इतना टैक्स देते रहो, ये जमीन तुम्हारी हुई। तो जब तक तो चलता रहा सिस्टम तब तक तो तब तक तो उन शासकों ने चलाया, मुगल बैनर पहने रखा। जब उनको लगा कि अब मुगल बैनर पहनने की जरूरत नहीं है तो उन्होंने मुगल बैनर उतार दिया, हटाओ। Absence of definite law of succession, next Mughal empire के डिसइंटीग्रेशन का कारण है the continuous war of succession. Primogeniture का कोई एक सीधा कानून ना होने की वजह से औरंगजेब जब लड़ झगड़ कर शक्ति में आया तो बहुत पैसा खर्चा हो गया वहीं पर ही। मुराद शाह शुजा और दारा शिकोह को हटाने में बहुत पैसा औरंगजेब का खर्च हो गया। औरंगजेब जब शक्ति में आया तो वो ऐसी नोबिलिटी लेकर आया जो कि कंजर्वेटिव थी। अब और भारत में उस समय मुगल एडमिनिस्ट्रेशन चल सकता था और मुगल इकोनॉमिक सिस्टम रिवाइव हो सकता था या बड़े लेवल पर रिवाइव हो सकता था एक लिबरल जो है वो मतलब रिलीजियस पॉलिसी अडॉप्ट करके। सो, पहली बात तो औरंगजेब जब शक्ति में आया तो ऑलरेडी जो है वो जागीरदारी क्राइसिस शाहजहां शुरू कर चुका था, क्योंकि वो काफी खर्चा कर चुका था बिल्डिंग्स बनाने में भी, और दक्षिण भारत में जो कैंपेन शाहजहां ने शुरू कर रखे थे वहां पर भी काफी खर्चा हो गया था, ठीक है। ऐसे में औरंगजेब लड़ झगड़ कर शक्ति आता है तो और रॉयल ट्रेजरी पर खर्चा है। उसके बाद फिर औरंगजेब की खुद की जो है वो पॉलिसीज की वजह से जाट सतनामियों से, सिखों से लड़ना पड़ रहा है, बुंदेलों से, राजपूतों से उलझना पड़ रहा है, और फिर गोलकोंडा, बीजापुर, अहमदनगर, मराठे सबसे वो लड़ रहा है। इस लड़ाई में जितना खर्चा हुआ रॉयल ट्रेजरी फिर खत्म है।
तो औरंगजेब के पूरे जीवन काल में जो लड़ाई चलती रही और औरंगजेब से पहले जो जागीरदारी क्राइसिस शुरू हो चुका था, उससे रॉयल ट्रेजरी भी खत्म हुई और जमीनें और सैलरी देने के, सैलरी देने का जब पैसा नहीं था तो जमीनें जागीरें में देनी, जागीरों में देनी पड़ी मिलिट्री जनरल्स को, राइट। इससे जागीरदारी क्राइसिस बढ़ा, फ्यूडलिज्म पर, फ्यूडलिज्म और बढ़ा। फिर औरंगजेब के जाने के बाद मुअज्जम जब शक्ति में आया तो वो भी लड़ झगड़ कर आया, उसके बाद जहांदर शाह भी लड़ झगड़ कर आया, फारूक सियार भी लड़ झगड़ कर आया, मोहम्मद शाह भी लड़ झगड़ कर आया, ठीक है। सो इससे हुआ क्या, लगातार ये जो बैटल ऑफ असेशन है इससे और ट्रेजरी तो खाली है ही, तो अब बैटल ऑफ असेशन कैसे जीती जाएंगी जब आप नोबल्स को जमीनें देंगे। इससे जागीरदारी क्राइसिस बढ़ता ही गया, बढ़ता ही गया और दिल्ली श्रिंक होती गई। जो एम्पायर पूरा बंगाल से गुजरात से नीचे दक्कन तक कंट्रोल किया हुआ था वो केवल दिल्ली पालम तक रह गया, right. So under the Mughals there was no uniform law of succession, thus the death of a king resulted in war of succession, ये हम जानते हैं, है ना। सच फ्रेट्रिसाइडल, फ्रेट्रिसाइडल स्ट्रक्चर, ये, uh, स्ट्रगल्स फॉर द थ्रोन, यानी कि अपने ही भाइयों को मारकर शक्ति में आने का जो स्ट्रगल है for the throne had a very debilitating effect on the stability of government. क्यों? क्योंकि देखिए मान लीजिए तीन प्रिंस हैं और अभी आपस में लड़ेंगे, राइट। अब इस तरह देखते हैं, ठीक है। एक बादशाह था जिसके चार लड़के थे और उन चार लड़कों को चार प्रोविंस में उसने गवर्नर बना के बिठा रखा था, और ये सारी और इन चारों प्रोविंसेस की जो नोबिलिटी है वो हार्मनी में काम कर रही थी। लेकिन जैसे ही ये प्रिंस खत्म हुआ, अब ये चारों नोबिलिटी जो है वो आपस में लड़ेगी। दैट मीन्स अब यहां पर एक नोबिलिटी, मतलब एक सेट ऑफ नोबल्स नहीं है, यहां पर चार सेट ऑफ नोबल्स हैं जो आपस में लड़ेंगे, राइट। और जो मान लीजिए ये जीत गया तो बाकी तीनों नोबिलिटी जो है वो खत्म हो गई, राइट। मतलब खत्म नहीं होगी लेकिन तीनों नोबिलिटीज हार गई। तो ये जो नोबिलिटी है जिसकी वजह से ये वाला प्रिंस जीता है, अब ये बाकियों पर प्रेशर डालेगी कि तुम तो पहले हमसे लड़ रहे थे, अब तुम्हें हम ऑफिस क्यों दें, अब हम अपने बंदों को ऑफिस देंगे। तो यहां पर नोबिलिटी के बीच में खींचतान बढ़ती है। तो जब प्रीमोजेनिचर नहीं का लॉ ना होने की वजह से जो बैटल ऑफ सक्सेशन होता है, उस वजह से नोबिलिटी आपस में लड़ती है और नोबिलिटी कोशिश करती है, और अगर प्रिंस जो है वो मजबूत ना हो तो नोबिलिटी प्रिंस का इस्तेमाल करेंगी, ठीक है, कि हम जो है वो अपनी पसंद का, अपनी कठपुतली बन जाए ऐसा प्रिंस बिठाएं। और प्रिंस कमजोर क्यों होगा? क्योंकि नोबिलिटी के पास प्रिंस से ज्यादा सेना होगी, इसलिए प्रिंस कमजोर हो जाएगा। नोबिलिटी के पास कंबाइंडली प्रिंस से ज्यादा क्यों है? क्योंकि दो इस्पा सी इस्पा सिस्टम की वजह से जो नोबल्स हैं उनको इजाजत दी गई, उनको ऑर्डर दिया गया कि तुम्हारा जाट तो यही रहेगा लेकिन सवार दो गुना हो जाएंगे, ठीक है।
और जब सैलरी नहीं दे सके उन्हें तो फिर जागीरें दे दी गई। उनके पास जागीरें भी हैं, उनके पास सेना भी है, तो फिर तो शासक कठपुतली बनेगा ही, right. So degeneration of nobility देखिए कैसे होता है। With the decline of power of the later Mughal emperors, the decline of decline also set in the character of nobility. अब अकबर के समय नोबिलिटी आ रही घोड़े पे। अकबर जो है वो डेढ़ डेढ़ दो दो हजार किलोमीटर जो है वो घोड़ों पर सफर कर रहा है, ठीक है। लेकिन औरंगजेब के जाने के बाद, औरंगजेब के समय तक भी नोबिलिटी घोड़ों पर आ रही है, औरंगजेब के बुलाने पर नोबिलिटी जो है वो थर थर कांप रही है, ठीक है। लेकिन औरंगजेब के जाने के बाद अब जो नोबिलिटी है ना उसका कैरेक्टर ही बदल गया। वो लोग पालकियों में आ रहे हैं, ठीक है, शराब पीते हुए, अफीम का हुक्का पीते हुए जो है पालकियों में आ रहे हैं वो, ठीक है। तो लड़ने ही जो पालकी में आ रहा है वो कैसे जीतेगा, right. The mansabdar and the nobles left no stone unturned to cheat the government. तो जो घोड़ों की प्रॉक्सी लगाना, सैनिकों की संख्या गलत दिखाना, ठीक है, ये बोलना कि सैलरी में हमारा काम नहीं चल रहा, हमें जागीरें दो, और जागीरें ली और उनको हेरिडिटरी बना लेना, सो, हर तरीके का करप्शन जो है वो किया गया। So that means the mansabdar mansabdars were not loyal to the emperor, right. The nobles were split up into factions like Turani, Irani, Hindustani, ठीक है, अफगानी। ये नोबल्स जो है वो अलग अलग हो गए। The nobles quarrelled with one another for personal ascendancy. Nobles आपस में भी लड़ते थे, right. During the time of Nadir Shah's invasion, Saadat Khan Irani noble betrayed his master. Saadat Khan ने मदद करी नादिर शाह की कि दिल्ली पर वो आक्रमण करे, राइट। नेक्स्ट चीज है इकोनॉमिक बैंक्रप्सी। अब देखिए ये जो पॉइंट्स है ना, ये कॉन्सेप्ट डेवलप करेंगे और ये जीएस वन में और ऑप्शनल में काम आएंगे आपके, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं इकोनॉमिक बैंक्रप्सी की। The huge amount of money spent on wars, Aurangzeb Deccan Deccan campaign, on maintaining the splendor of Darbar and also on building activities exhausted the state exchequer. So bankruptcy मैंने आपको बताया ही, शाहजहां के समय जो एक्स्ट्रावेगेंस में खर्चा हुई, जो इतनी बिल्डिंग्स बनाई गई, उसके बाद औरंगजेब के दोनों दोनों हाफ, फर्स्ट हाफ में नॉर्थ इंडिया में जो लड़ाइयाँ हुई, फिर दक्कन में, फिर उसके बाद तो फिर लाइन से प्रीमोजेनिचर के कानून ना होने की वजह से जो लगातार असेशन की वॉर्स हुई हैं, खत्म था सिस्टम इकोनॉमी का, right. Additionally due to the heavy burden of taxation thousands of cultivators began deserting their fields. गांव के गांव लोगों ने खाली करने शुरू कर दिए, ठीक है, दूसरे रीजन में जाकर रहना शुरू कर दिया। Thus the land revenue started declining. Next is religious policy of Aurangzeb. अब औरंगजेब की रिलीजियस पॉलिसी डिक्लाइन का कारण क्यों बनती है? क्यों? क्योंकि उसकी हिंदू नोबिलिटी उसके खिलाफ हो जाती है, है ना। Some of the Aurangzeb policy such as the imposition of jizya in 1679, Ban on the construction of new temples and the war against Marathas alienated a sizable section of his population and created distrust towards the empire. So religious policy की वजह से मैंने आपको बोला ना, जाट दुखी हुए, सतनामी दुखी हुए, राजपूत दुखी हुए, बुंदेल दुखी हुए, मालवा के जो राजपूत हैं वो दुखी हुए, मराठा दुखी हुए, राइट। और जो इन जनरल जो हिंदू पॉपुलेशन है वो परेशान हुई मुगलों से। तो जो मुगलों की भारतीय होने की, हिंदुस्तानी होने की जो छवि अकबर ने क्रिएट करी थी, वो छवि फिर से खराब हो गई, ठीक है। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट है मुगल डिक्लाइन का कारण rise of independent states, independent kingdoms. ये जो फ्यूडलिज्म फैल रहा है, ठीक है, इस वजह से अब फाइनली हुआ क्या है, इंडिपेंडेंट स्टेट बन गए, ठीक है। मुगल एम्पायर जो है वो टूटना शुरू हो गया, यानी कि जो मतलब जानबूझ के हल्की फुल्की जो सोवरेनिटी एक्सेप्ट की हुई थी मुगल बादशाह की, वो भी अब ऑफिशियली जो है वो छोड़नी शुरू कर दी, right. Taking advantage of weakness of the later Mughals, many ambitious provincial governors declared their independence. कौन कौन? During Muhammad Shah's reign, Nizamul Mulk proclaimed himself an independent ruler of the six subas of Deccan. Deccan के छह सूबे जोड़कर निजामुल मुल्क ने जो है वो असफ जाही शुरू, असफ जाही किंगडम जो है वो शुरू कर दी, हैदराबाद कैपिटल बनाकर, right. Saadat Khan established an independent dynasty in Awadh. Awadh में जो है वो सादत खान ने एक अलग इंडिपेंडेंट डायनेस्टी एस्टेब्लिश कर दी, ठीक है। उसके अलावा अली वर्दी खान ने बंगाल का, बंगाल की नवाबी या बंगाल की सल्तनत जो है वो फिर से एस्टेब्लिश कर दी। The Marathas had their own independence long before this time. Marathas जो है वो पहले से ही आजाद हैं। They establish, they establish their supremacy over Mughal province of Malwa, Gujarat and Bundelkhand and sought to bring the entire country under their domination. तो मराठों ने, मैंने आपको मैप में दिखाया ही है, मराठों ने मालवा, गुजरात, बुंदेलखंड ये मुगलों से छीन लिया। अवध अलग हो गया, बंगाल बिहार अलग हो गया, निजाम अलग हो गया, राइट। और मराठों ने दक्षिण भारत में बीजापुर गोलकोंडा वाला एरिया तो काफी हद तक अपने कंट्रोल में किया ही, और बिल्कुल सदर्न मोस्ट टिप में कर्नाटक, त्रावणकोर, तंजावुर वो तो अलग हैं ही, राइट। उसके अलावा एक्सटर्नल फैक्टर क्या है Decline of Mughal में? The power, wealth and prestige of empire were damaged by Nadir Shah's invasion in 1739 during the rule of Muhammad Shah. Nadir Shah का अटैक हुआ मोहम्मद शाह के, फिर उसके बाद नादिर शाह के बाद जो है फिर वो फिर तो मराठों से लड़ाई हुई। अगर आप कहेंगे कि अब्दाली भी तो आया था, लेकिन अब्दाली का, अब्दाली के समय मुगल्स बचे ही नहीं थे, इस तरह कह लीजिए। मोहम्मद शाह के समय मुगल्स के पास कुछ शक्ति तो थी, क्योंकि दिल्ली वाला एरिया तो था ही मुगल्स के पास। नादिर शाह के समय में दिल्ली वाला एरिया था, राइट। अब अब्दाली आया तो फिर कुछ भी नहीं था मुगल्स के पास उस समय, राइट।
लेटर मुगल नोबिलिटी का क्या हाथ है मुगल के डिक्लाइन में? An unfortunate development in the later Mughal politics politics was the rise of powerful noble who played the role of king makers. अब बात करते हैं सैयद ब्रदर्स की, ठीक है, किंग मेकर्स का क्या हाथ है। In later Mughal period, the ambitious noble became the real contenders for political power and the royal princes receded in the background. तो मैंने बोला ना, पहले पहले मुगल जो राजकुमार हैं वो हुआ करते थे शक्तियां, लेकिन अब जो नोबिलिटी है वो राजकुमारों को केवल एक पपेट्स की तरह इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि तिमूरी आइडियोलॉजी के तहत क्लेम उन्हीं के हाथ में जाएगा, मतलब बादशाह तो केवल एक तिमूरी ही बन सकता है, right. The powerful nobles and leaders of different factions used the royal princes as pawns in their game and enthroned and removed royal princes to suit their interests. This, this is how Jahandar Shah became emperor not by his own strength. So Bahadur Shah पहला अपनी खुद की स्ट्रेंथ से बना है बादशाह, राइट। इसलिए कहा गया कि लेटर मुगल में से एकमात्र शासक जिसके पास कुछ असली शक्ति थी, लेकिन जहांदर शाह के समय से किंग मेकिंग शुरू हो गई है। जहांदर शाह को जुल्फिकार खान ने शक्ति में बिठाया। Became the emperor not by his own strength but because of the able generalship of Zulfikar Khan, a leader in Irani party. Zulfikar Khan जो है वो ईरानी यानी कि शिया था। तो similarly it was the Sayyid brother, Sayyid हैं, देख रहे हैं आप, सैयद हैं यानी कि अरबी हैं, देख रहे हैं। अब तो अब जो है वो तिमूरियों की नहीं चल रही है, जुल्फिकार खान ईरानी है। मुगल कोर्ट में कौन कौन शक्तियां हैं देखो, एक तो तिमूरी है जो तिमूरी फैमिली मतलब रॉयल फैमिली है, राइट, मुगल्स की फैमिली। उसके अलावा तुर्रानी है जो तुर्की है, है ना, ठीक है, तुर हैं। उसके अलावा ईरानी है, अफगानी है, अरबी है और हिंदुस्तानी है। ये फैक्शंस हैं कोर्ट में। अब हिंदुस्तानियों का तो नाम हट जाता है, क्यों? क्योंकि औरंगजेब ने जो है वो हिंदुओं के प्रति बहुत गलत पॉलिसी अपनाई, तो हिंदुस्तानी तो कोर्ट से अलग हो जाते हैं ऑलमोस्ट, कुछ राजपूत शासक बचते हैं, राइट। अरबियों में सैयद ब्रदर्स देख रहे हैं आप, शक्ति में आ रहे हैं, who raised Farrukh Siyar to the throne in 1713 and pulled him down in 1719. Farrukh Siyar को सैयद ब्रदर्स ने, अरबियों ने शक्ति में बिठाया भी और फारूक सियार को शक्ति से उतार भी लिया, राइट। उसके बाद द थ्री पपेट्स एम्परर, कौन कौन से? Rafiud Darajat, Rafiud Daula and Mohammad Shah were raised to throne by Sayyid brothers. Sayyid brothers ने तीन शासक और बिठाए, कौन कौन से? रफीउद दरजात, रफीउद दौला और मोहम्मद शाह। अब मोहम्मद शाह जो है वो सैयद ब्रदर्स की बात नहीं मान रहा था, ठीक है। सो मोहम्मद शाह के साथ अब कौन जुड़ा? निजामुल मुल्क और मोहम्मद आमीन खान, जिनकी मदद से सैयद ब्रदर्स को शक्ति से हटाया गया, right. The fall of Sayyid brothers in 1720 came not because they had lost confidence of the emperor, but was brought about, uh, brought about more by the Turani factions. Sayyid कौन है? ये ये अरबी है, मैंने बोला ना सैयद जो है वो अपने साथ टाइटल लगाते हैं वो लोग जो अपना जो अपनी डिसेंडेंट्स क्लेम करते हैं मोहम्मद साहब से कि वो मोहम्मद शाह के जो है वो डिसेंडेंट है, राइट। वो अपने साथ सैयद टाइटल लगाते हैं। मोहम्मद शाह या अली जो चौथे क्या बोलते हैं खलीफा रहे, ठीक है, रशीदुद्दीन खलीफत के, इनसे अपनी डिसेंडेंट्स क्लेम करते हैं, वो अपने साथ सैयद लगाते हैं, तो बेसिकली अरबी हैं वो, ठीक है। तो पहले हमें जुल्फिकार खां एक ईरानी नजर आता है, राइट, फिर अरबी नजर आते हैं सैयद ब्रदर्स, और फिर तुरानी फैक्शन में से, ठीक है। जो तुरानी कौन है? तुरानी वो पुरानी दिल्ली सल्तनत के समय की चली आ रही नोबिलिटी है, क्योंकि वो तुर्की थे। तो तुरानियों में से निजामुल मुल्क और मोहम्मद आमीन शाह शक्ति से उतार देते हैं। And worst of all, these powerful parties were not political parties in the modern sense, having different programs for the welfare of nation, but were mere factions looking for self-advancement, more often at cost of nation and against the interest of Mughal Empire. तो ये जो पार्टीज की बात चल रही है ना, ईरानी, तुरानी, अफगानी, अरबी, हिंदुस्तानी, ठीक है, और तिमूरी, ये सब अपना अपना फायदा चाहते हैं। Hindustan as a nation, Hindustan as a nation या मुगल एज अ एम्पायर के लिए कोई काम नहीं कर रहा, सब अपने अपने लिए काम करना चाहते हैं। कुछ एक जैसे निजामुल मुल्क ने थोड़ा बहुत काम करने की कोशिश करी, लेकिन फिर उसने अपना जो है वो एम्पायर, अपना जो है वो अल, अलग असफजाही डायनेस्टी शुरू कर दी, राइट। सो ध्यान रखना है, दे वर नॉट लाइक नई जो मॉडर्न टाइम्स की जो पॉलिटिकल पार्टीज जो नाइनटीन्थ सेंचुरी से जो डेवलप हुआ है नेशन का कॉन्सेप्ट और जो पॉलिटिकल पार्टीज डेवलप हुई है एक नेशनल आइडेंटिटी को साथ में लेती हुई, राइट, एक नेशन के लिए काम करने के लिए जो पॉलिटिकल पार्टीज डेवलप हुई है, वैसी पॉलिटिक्स ही नहीं है यहाँ पर, अपना अपना फायदा देख रहे हैं लोग, राइट। नेक्स्ट देखिएगा, parties at Mughal court. So इन पार्टीज के बारे में एक बार मैं आपको डिटेल में बता देता हूं। William Irwin mentions the multiplicity of parties at Mughal court. William Irwin जो है वो एक इतिहासकार हैं, मुगल इतिहासकार, मुगल इतिहास इन्होंने स्टडी किया है बारीकी से। Among these four were prominent, the Turani, Irani, Afghani और हिंदुस्तानी, ठीक है, तुरानी, ईरानी, अफगानी और हिंदुस्तानी, ये चार जो हैं वो प्रोमिनेंट थे। The first three were descendants of foreigners from Central Asia, Iran and Afghanistan who formed the backbone of army of occupation. So तो पहले तीन है ना, तुरानी, तुरानी तो बहुत पुरानी तुर्की नोबिलिटी है, मिलिट्री गवर्नर हैं ये, ठीक है। ईरानी जो है वो मुगल्स के साथ आए, राइट, उनको भी मिलिट्री गवर्नरशिप प्रोवाइड की गई। और अफगानी भी जो है वो तुर्कियों के साथ ही आए हैं, लेकिन फिर भी अफगानी समय समय पर एंटर करते रहे हैं, तो अफगानी भी मिलिट्री गवर्नर्स हैं। ये तीनों मिलिट्री गवर्नरशिप ही है इनके पास। क्यों? क्योंकि मिलिट्री गवर्नरशिप वाला ही जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दिल्ली सल्तनत से चल रहा है इक्तेदारी के बाद से ही, राइट। और दूसरी साइड है हिंदुस्तानी। अब हिंदुस्तानी जो है वो ये ट्रेडिशनल जमींदारों से लेकर अपॉइंटेड मिलिट्री गवर्नर्स तक है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, their number had greatly increased during the last 25 years of Aurangzeb's reign when he waged incessant war in Deccan. Decadents from descendants from these foreigners held important military and civil offices in India. In opposition to the Mughal or foreign party was the Indian born or Hindustani party. ठीक है, सो एक तो मुगल फैमिली भी तो है ना, तुर्रा, क्या बोलते हैं, तिमूरी भी तो है, तो मुगल फैमिली हो गई, ये फॉरेन पार्टी है यानी कि ईरानी, तुरानी और अफगानी, और इस साइड है कौन, हिंदुस्तानी। तो ये सब आपस में खींचतान चल रही है ना। हिंदुस्तानी कौन है, राजपूत राजा है, और अन्य जो हिंदुस्तानी जैसे मराठास हैं, ये हिंदुस्तानी नोबिलिटी हो गई, ठीक है। ये चाहते हैं कि शक्ति हमारी हाथ में रहे। तिमूरी तो, तिमूरी केवल कठपुतली बन गए अब, है ना। लेटर मुगल्स में तिमूरी तो कठपुतली है केवल, तिमूरी जो फारूक सियार वगैरह सब तिमूरी हैं, है ना। और असल खेल जो है वो असल कॉन्फ्लिक्ट इन शक्तियों के बीच में है, और ये सब आपस में भी लड़ रही है। मैं सोचेगा कि ईरानी, तुरानी, अफगानी साथ में है, सब आपस में भी लड़ रहे हैं, है ना। The Hindustani party mostly comprised of Mohammedans born in India. अब ध्यान दीजिएगा, ये हिंदुस्तानी, इसका मतलब ये नहीं है कि केवल हिंदू ही होंगे। ऐसे मोहम्मदन्स जो या तो बॉर्न हुए इंडिया में या तो कन्वर्ट कर दिए गए हैं, ऐसे हिंदू जिनको कन्वर्ट किया गया है इस्लाम में, राइट। और ये ईरानी, तुरानी, अफगानी जो हैं वो स्ट्रिक्टली आउटसाइडर्स हैं जो बाहर से आए हैं, right. Whose ancestors, though originally foreign immigrants, had settled in India for generations. तो ये हिंदुस्तानी किन्हें कहेंगे आप, ठीक है, तुर्की जो शुरुआती तुर्की हैं, ठीक है, शुरुआती तुर्की जो हैं वो उनका इंडियनाइजेशन हो गया है, इनको आप, उनको आप हिंदुस्तानी कह सकते हैं। लेकिन ये तुरानी कौन है, ये रिसेंट औरंगजेब के शासन के जो अंतिम के 25 साल है उस दौरान जो आए हैं बाहर से, उनको आप तुरानी कह सकते हैं। उस दौरान बहुत लोग आए इंडिया में, क्योंकि इंडिया में बंदर बांट चल रहा था उस समय, युद्ध चल रहा था बढ़िया, तो सभी लोग जो है वो फायदा कमाने के लिए आ रहे थे, राइट।
This party got the support of Rajput and Jat chiefs and powerful Hindu landlords. The Hindus who filled almost all subordinate civil offices naturally were ranged on their side. So Hindustani party में राजपूत, जाट, सतनामी, अन्य हिंदू राजा, ब्राह्मण कम्युनिटीज और जितने भी हिंदू सिविल सर्वेंट्स हैं, यानी कि निचले लेवल से लेकर प्रोविंशियल लेवल तक, वो सब हिंदुस्तानी पार्टी के साथ में। और जो पुरानी तुर्की नोबिलिटी है जिनका इंडियनाइजेशन हो गया है, वो है हिंदुस्तानी पार्टी में, ठीक है। और जो तुरानी और ईरानी अफगानी है, ये नए इमिग्रेंट, इमिग्रेंट्स है पिछले पचास, पच्चीस, पचास साल में जो आए हैं, ठीक है। However, it will not be correct to assume that the political parties were based entirely on ethnic or religious groupings. ठीक है, अब ऐसा भी नहीं कह सकते, मतलब जैसे हमने तो मोटे-मोटे तौर पर बांट दिया ना, तुरानी, ईरानी, अफगानी, दूसरी साइड हिंदुस्तानी और जो कठपुतली है तिमूरी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये मतलब आपस में नहीं करेंगे। हिंदुस्तानी तुरानियों का कहीं साथ दे देते हैं, कहीं ईरानी हिंदुस्तानियों का साथ दे रहे हैं, तो मतलब खींचतान चल रही है। लॉयल्टी कोई ऐसा नहीं है कोई एथनिक लॉयल्टीज करके कोई चीज़ है, ठीक है, लेकिन ब्रॉडली हमने बांट तो दिया इस तरह, लेकिन ethnic loyalty hard and fast follow नहीं की जा रही उस समय, राइट। अब बात करते हैं role of Sayyid brothers. Sayyid brothers का लेटर मुगल की पॉलिटिक्स में क्या हाथ है, उस पर कुछ पॉइंट उठा लेते हैं, ठीक है। तो ये जो लेटर मुगल्स के जो कोर्ट के फैक्शंस हैं, इस पर डिटेल में और ज़्यादा डिटेल में हम ऑप्शनल लेवल पर जब जाएंगे ना तो वहां पर सवाल बनते हैं, ठीक है। तो प्री के लिए जितना ज़रूरी था केवल मैंने यहाँ पर उतना ही कवर किया जितना प्री के लिए आपको पता होना चाहिए। देखिएगा नेक्स्ट है the Sayyid brothers Abdullah Khan and Husain Ali. ध्यान रखना कौन कौन, अब्दुल्ला खां और हुसैन अली है Sayyid brothers, were the most powerful factor in Mughal court in Mughal politics from 1713 से 1720। बहुत पावरफुल, इतने कि मुगल बादशाह को मार दिया इन्होंने। भाई मुगल बादशाह को मार देना बहुत बड़ी बात थी उस समय। They were the leaders of Hindustani party, ठीक है, हिंदुस्तानी पार्टी के लीडर थे, थे अरबी लेकिन हिंदुस्तानी पार्टी के लीडर थे। And represented the anti Mughal and quasi nationalist interest, ठीक है, एंटी मुगल और क्वासी नेशनलिस्ट की जो हिंदुस्तानियों का जो है वो शासन होना चाहिए, मुगल आउटसाइडर्स है, राइट। और मुगल्स जो हैं वो बेसिकली यहां पर क्या नरेशन तैयार किया गया कि मुगल्स जो हैं वो आउटसाइडर्स का साथ दे रहे हैं, क्योंकि दक्कन वाले एरिया में कई आउटसाइडर थे, क्योंकि दक्कन वाले एरिया में बहुत इराकी ईरानी माइग्रेट करके आए थे और औरंगजेब ने उनको रिश्वतें देकर खरीदा था, अपनी साइड किया था। तो एक मतलब इमेज बन गई थी कि मुगल्स जो हैं वो आउटसाइडर को फेवर कर रहे हैं, हिंदुस्तानियों को नहीं कर रहे हैं, ठीक है।
Sayyid brothers became highly influential in the Mughal court after Aurangzeb's death and became kingmakers during the anarchy following the death of Emperor Aurangzeb in 1707. They created the dethroned Mughal emperors at their will during 1710. So देखें, हम जानते हैं, ठीक है, पहले फारूक सियार को बिठाया, फिर उसके बाद दो बच्चों को बिठाया, फिर मोहम्मद, अ, क्या बोलते हैं, हम्म, रंगीले मुगल को बिठाया उन्होंने, ठीक है। Aurangzeb son Bahadur Shah first defeated his, his brothers to capture the throne with the help of Sayyid brothers. देखिए, बहादुर शाह पहले की मदद करी है उन्होंने शक्ति पर बैठने में, पहली चीज तो, राइट। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, सैयद ब्रदर्स ने बहादुर शाह फर्स्ट की भी मदद करी है शक्ति में आने में। And Nizamul Mulk, another influential administrator in Mughal court. Bahadur Shah first died in 1712 and his successor Jahandar Shah was assassinated on orders of Sayyid brothers. देखिएगा, जहांदर शाह को सबसे पहले मुगल बादशाह कौन मरे? जहांदर शाह। किसने मरवाया? सैयद ब्रदर्स। फिर जिसको बिठाया फारूक सियार, उसको मरवा दिया सैयद ब्रदर्स ने। In 1713 Jahandar Shah's nephew Farrukh Siyar became the emperor with the brothers help. तो ये पॉइंट हम जानते हैं ऑलरेडी, राइट। लेकिन ये बहादुर शाह पहले वाली बात आपको ध्यान रखनी है। His reign marked the ascendancy of the brothers who monopolized state power and reduced the emperor to a figurehead. The brothers conspired to send Nizamul Mulk to Deccan away from Mughal court to reduce his influence. In 1719, the brothers blinded, deposed and murdered Farrukh Siyar. ठीक है, 1719 में पहले फारूक सियार को अंधा किया गया, फिर मार दिया गया उसे, राइट। और निजामुल मुल्क को भी दक्कन भेजने की कोशिश की गई, क्योंकि निजामुल मुल्क भी धीरे-धीरे शक्ति में आ रहा है, लेकिन निजामुल मुल्क फिर फाइनली हटा ही देंगे सैयद ब्रदर्स को, right. They then arrange for his first cousin Rafi ud Darajat या Darajat to be next ruler in February 1719. When Rafi ud Darajat died of lung disease in June, they made his elder brother Rafi ud Daula या शाहजहां सेकंड जिसको कहा जाएगा। तो ये जो दोनों बच्चे थे ना, ये बच्चे कम और ये भी मतलब बिगड़ चुके थे, खूब नशा करा करते थे, ठीक है, थे कम उम्र के, लेकिन इनको बचपन से ही अफीम की लत लगा दी हुई थी, उस वजह से इनकी भी मृत्यु जो है वो बहुत जल्दी जल्दी हुई। After Rafiuddaula also died of lung disease in September 1719, Muhammad Shah ascended the throne at the age of 17 with Sayyid brother as his regents until 1720। फिर उसके बाद मोहम्मद शाह शक्ति में आए। मोहम्मद शाह भी कम ही उम्र के थे, 1720 तक तो सैयद ब्रदर्स ने ही हैंडल करके रखा उन्हें। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये बहुत ज़्यादा सवाल बनते हैं इन पर। सवाल किस तरह के बनते हैं? क्रोनोलॉजी के क्वेश्चन बनते हैं, प्रोसेस ऑफ चेंज के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, Mohammad Shah to take back control of his rule. अब मोहम्मद शाह को धीरे धीरे अकल आई, मोहम्मद शाह को लगा कि शासन मुझे अपने हाथ में लेना चाहिए। तो अब मोहम्मद शाह के कान में जो है वो बोलना शुरू किया निजामुल मुल्क ने कि मैं जो है वो हटा देता हूँ शक्ति से, ठीक है, सैयद ब्रदर्स को, और मैं शक्ति से हटाऊँगा और तुम मुझे जो है वो अच्छी पोस्ट दोगे, right. Mohammad Shah to take back control of his rule arranged for brothers to, uh, to be killed with the help of Nizamul Mulk Asaf Jah. So Mohammad Shah Nizamul Mulk Asaf Jah के साथ मिलकर अब सैयद ब्रदर्स को मारने का प्लान बना रहे हैं। कैसे मारा देखते हैं। Husain Ali Khan was murdered at Fatehpur Sikri in 1720। धोखे से हुसैन अली खां को मार दिया गया। एंड सैयद हसी, हसन अली खां बारह वाज fatally poisoned in 1722, right. सो और जो दूसरा है सैयद हसन, उसको जो है वो पॉइजन करके मार दिया गया 1722 में, राइट। दोनों भाई खत्म। अब देखते हैं एस्टिमेट ऑफ सैयद ब्रदर्स। तो दोनों भाइयों को मारने का काम किसने किया? निजामुल मुल्क असफ जाह, राइट, की मदद से मोहम्मद शाह जो है वो किसके हाथ से निकल गया? इनके हाथ से तो निकल गया सैयद ब्रदर्स के, लेकिन अब निजामुल मुल्क असफ जाह जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन चलाने लगा अच्छे से जब, तो फिर निजामुल मुल्क को प्रेशर डालना शुरू कर दिया, ठीक है। सो निजामुल मुल्क भी दुखी होकर फिर चला गया और उसने 1724 में हैदराबाद अलग इंडिपेंडेंट स्टेट बना लिया, right. As far as Farrukh Siyar was concerned, the Sayyid brothers were more sinned against than sinning. The constant intrigues of emperor turned them to the point of desperation, and their safety seemed to lie in the termination of the emperor, right? So Farrukh Siyar Mughal बादशाह था और सैयद ब्रदर्स जो हैं वो मुगल बादशाह से ज़्यादा मजबूत हो गए थे। फारूक सियार के कान भरे जाने शुरू कर दिए कि सैयद ब्रदर्स जो हैं वो मुगल बादशाह से ज़्यादा मजबूत हो गए, कुछ करो। सैयद ब्रदर्स की जान पर खतरा रहता था कि फारूक सियार कहीं उन पर हमला ना करवा दे, तो उन्होंने फारूक सियार को ही रास्ते से हटा दिया, ठीक है। Sayyid brothers disarmed and dislodged their opponents. They reduced the succeeding, succeeding emperors to the position of lazy kings या रॉय फेनियंस। सो रॉय फेनियंस का मतलब क्या होता है? बेसिकली नशे की लत लगवा दी उन्होंने बहुत बुरी तरह। फारूक सियार को नशे की लत लगवाई हुई थी और दो जो बच्चे आए उसके बाद वो भी नशे की लत में थे। द सैयद और फिर मोहम्मद शाह भी नशे की लत में था। Sayyid were Hindustani Muslims and they prided themselves on being so. They were not prepared to accept the superiority of Turani party or be treated as a conquered inferior or non-privileged race, right? So जो हिंदुस्तानी थे ना वो बेसिकली या तो कई कई लेवल पर कन्वर्टेड थे या इंडियनाइजेशन हो गया था उनका। तो जो ईरानी तुरानी बाहर से आया करते थे वो कहते थे कि तुम लोग जो है ना सॉफ्ट ब्लडेड हो या मिक्स ब्लडेड हो और तुम्हारी जो है मतलब सो यहाँ पर जो है वो एक, एक तरह से इंफीरियर माना जाता था इंडियन मुसलमानों को। आज भी, आज भी इंडियन मुसलमानों को इंफीरियर माना जाता है एज कंपेयर टू मतलब जो मिडल ईस्ट के जो मुसलमान हैं वो इंडियन मुसलमानों को इन्फीरियर मानते हैं। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि तुम यहाँ पर जो है वो दरुल इस्लाम नहीं रहा, दरुल हर्ब है, और दरुल हर्ब तुम्हारी वजह से ही है, ठीक है। नॉन प्रिविलेज्ड रेस कहते हैं वो। It is difficult to establish as to what extent they worked for a non-Mughal monarchy and a nationalist setup against the foreign court parties. The Sayyids followed a tolerant religious policy reminiscent of the days of Akbar. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सैयद ब्रदर्स ने टॉलरेंट रिलीजियस पॉलिसी अपनाई अकबर की रिलीजियस पॉलिसी के मतलब बेस पर, right. It was under their influence that jizya was abolished. Sayyid brothers की वजह से जजिया अबॉलिश किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान रखेंगे आप। Abolished in 1713 and after reimposition again abolished in 1719। Farrukh Siyar ने फिर लगाया, फिर से हटाया जजिया। किसने? सैयद ब्रदर ने। देखिए कई जगहों पर ना जुल्फिकार खान को श्रेय दिया गया है क्योंकि वजीर तो जुल्फिकार खान ही था, राइट। जुल्फिकार खान के नीचे जो है वो सैयद ब्रदर्स काम कर रहे थे। सैयद ब्रदर्स के कामों की वजह से जुल्फिकार खान वाज सक्सेसफुल कि वो जजिया हटा सके, और फिर श्रेय जो है फिर उसके ऊपर जहांदर शाह को जाता है, लेकिन एक्चुअल पीछे काम, बिहाइंड द सीन्स काम जो है वो सैयद ब्रदर्स ही कर रहे थे, right. So Sayyid brothers basically क्या कर रहे थे? रिलीजियस पॉलिसी टॉलरेंट थी, हिंदुस्तानियों, हिंदुस्तानियों के लिए काम कर रहे थे, और जो फॉरेन कोर्ट पार्टीज हैं यानी ईरानी, तुरानी और अफगानियों के हाथ में जो है वो हिंदुस्तान की कमांड ना जाए, they made, they were making sure of that, right. Further, the Sayyids won over the confidence of Hindus and gave them high posts. The appointment of Ratan Chand as Diwan in is illustrative of their policy, right? Ratan Chand को दीवान बनाया, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखेंगे आप। They also won over Rajputs to their side by transfer Raja Ajit Singh from a rebel to an ally. Raja Ajit Singh को अपने साथ जोड़ा उन्होंने, मारवाड़ के राजा अजीत सिंह, ठीक है। उसके अलावा Ajit Singh gave his daughter in marriage to Emperor Farrukh Siyar. Ajit Singh, Farrukh Siyar की शादी जो है वो अजीत सिंह की डॉक्टर से, डॉटर से करी। तो राजपूतों के साथ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राजपूतों के साथ मैट्रिमोनियल अलायंस क्रिएट करने का काम सैयद ब्रदर्स ने किया। मतलब नाम तो वैसे, अ, मुगल बादशाह का जाना चाहिए, शादी तो उसने करी है, लेकिन करवा कौन रहा है? Sayyid brothers. Sayyids showed sympathy toward the Jats and it was on their intervention that the siege of fort of Thudi या Thuri was raised and Churman visited Delhi in 1718, right? So Churman को अपनी साइड जोड़ने का काम, जाटों की तरफ कंसिलिएटरी पॉलिसीज और राजपूतों के साथ मैट्रिमोनियल अलायंस क्रिएट करना।
जाटों के साथ कंसीलिएटरी पॉलिसी, हिंदुओं को दीवान तक की पोस्ट देना और अजीत सिंह को अपने साथ जोड़ना और अजीत सिंह को अच्छी मनसबदारी प्रोवाइड करनी, जजिया को अबॉलिश करना। तो यहां से पता चलता है कि यस दे, उनकी जो डीड्स हैं सैयद ब्रदर्स की, वो बिल्कुल हिंदुस्तानियों के फेवर में जा रही थी। अब ये तुरानियों को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था, राइट। सो तुरानियों ने जो है फिर वो फाइनली हटा ही दिया शक्ति सर, ठीक है। सो यस, ये सारे पॉइंट हमने पढ़ लिए हैं ना, रोल ऑफ सैयद ब्रदर्स, और उनका हमने एस्टिमेट भी देख लिया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट ये है last point. Above all Marathas sided with Sayyid brothers. Maratha जो है वो सैयद का साथ दे रहे हैं, एक और पॉइंट। सो सैयद ब्रदर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राजपूतों के साथ कंसिलेटरी पॉलिसी, जाटों के साथ कंसिलेटरी पॉलिसी, मराठों का सपोर्ट उन्हें मिल रहा है। And the Chhatrapati became a deputy of Mughal emperor. Mughal emperor के नायब के रूप में, मुगल एम्परर का नायब जो है वो छत्रपति को घोषित किया गया। The history of India would have been certainly different if the enlightened religious policy of Sayyid had been continued by their successors. So Sayyid brothers जैसी अगर पॉलिसीज फर्दर फॉलो की जाती तो इतिहास जो है वो कुछ और अलग हो सकता था। तो ये सारे टॉपिक्स जो हैं वो, ये सारे पॉइंट, ये बीच में जो है वो स्लाइड्स फिर से रिपीट हो गई हैं, so please excuse me for that, right. So समझ रहे हैं आप। तो हमने क्या समझा, हमने आज Decline of Mughal देखा। Decline of Mughal में हमने लेटर मुगल्स को देखा, उनके जीवन के दौरान क्या क्या घटनाएं घटी, फिर कारण देखा, राइट। हमने रीजंस देखे जिन वजह से मुगल्स का जो है वो डिक्लाइन हुआ है, राइट। सो इस पूरे सेशन का पीडीएफ आपको कहां से मिलेगा, Chauhan underscore sir underscore history. और मैंने कुछ कॉन्सेप्ट डेवलप करने की कोशिश करी है, आई होप वो कॉन्सेप्ट्स आपको समझ आए हो। हमने काफी सारे फैक्ट्स को तो कवर किया ही है, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये ऑप्शनल में आपको बहुत फल देने दे रहे हैं, बहुत फल देने जा रहे हैं, ठीक है। खैर आज से जो हम टॉपिक कर रहे हैं ये हमारे लिए जीएस वन के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वैसे तो मैं ऑप्शनल और जीएस वन के लिए अलग से क्लासेस लूंगा, ठीक है, लेकिन आज से जो हमारा टॉपिक शुरू हो गया है ये काफी आपको मदद करने जाएगा ऑप्शनल और जीएस वन में, राइट। उसके अलावा दस परसेंट डिस्काउंट आप लोग जानते हैं कहाँ से मिलेगा आपको, अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं Chauhan underscore sir underscore history, ठीक है, आपको मिलेगा दस परसेंट का डिस्काउंट और मुझे मिलेगा आप लोगों का सपोर्ट, जिस सपोर्ट की मुझे बहुत जरूरत है, ठीक है। सो खत्म करते हैं इस सेशन को, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। हो सकता है कि थोड़ा लंबा हो गया हो सेशन, थोड़ा आपको बोरिंग भी लगा हो, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कहानी को जोड़ते चलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा गहरी है। मैं थोड़ा सा ना कॉन्सेप्ट में घुस कर जाऊंगा और फैक्ट्स तो हम उठाएंगे ही, लेकिन कॉन्सेप्ट में जाकर आपको मैं कहानी समझाने की कोशिश करूंगा थोड़ी, राइट। सो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। मॉडर्न हमारी शुरू हो चुकी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा वीडियो को, लाइक कीजिएगा, Subscribe करें चैनल अगर नहीं किया तो, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, have a nice day.